क्लास रेगुलरली होती है, स्पेशल क्लास सवा चार बजे। मैं आपको क्लास का शेड्यूल बता देता हूँ। हम लोग, आप में सभी लोग, अगर आप लोग बेसिक बैच में नहीं पढ़ रहे हैं तो जो बहुत ज़रूरी है, अगर आप बैंक और इंश्योरेंस के 2022 के सभी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो, तो english के उस बेसिक से पढ़ने के लिए एक बैच है बैंकर बैच, आप इसको ज्वाइन करो। बैंकर बैच के टाइमिंग है तीन बजकर पंद्रह मिनट, ये आपकी क्लास होती है। दूसरा दोस्तों आपके लिए क्लास है, इसके तुरंत बाद हम एक Unacademy पर फ्री स्पेशल क्लास भी करते हैं जिसका नाम होता है दोस्तों बैंकर बैच प्रैक्टिस सेशन। ये प्रैक्टिस सेशन दोस्तों बहुत जरूरी होता है क्योंकि रेगुलरली जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना सीखोगे। प्रैक्टिस सेशन ये चार बजकर पंद्रह मिनट पर होता है। आप लोगों ने अगर एनरोल नहीं किया तो इसे एनरोल कर लेना दोस्तों। कैसे एनरोल करोगे मैं आपको ये दिखा देता हूं, ठीक है दोस्तों, आ जाओ। एनरोल करने के लिए Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करके इंस्टॉल करो। यहाँ पर आप अपना गोल चूज करो, आपका गोल है बैंक एग्जाम। मेरा नाम ढूंढ ढूंढो Vishal Parihar, मैं मिल जाऊंगा, मुझे फॉलो करके मेरी प्रोफाइल में आना। प्लस पर आओगे दोस्तों तो प्लस का कोर्स मिलेगा, ऐसे स्पेशल पे आओगे तो स्पेशल का कोर्स मिलेगा। कोर्स ओपन करने के लिए ये वाला कोड लगाना AVP10, आपकी क्लास हो जाएगी ओपन। ये वाला आपको काम करना आज शाम सवा चार बजे, ठीक है। और अगर आप सब्सक्रिप्शन नहीं लिया तो इसी कोड को लगाना दोस्तों, आपको सब्सक्रिप्शन मिलेगा। बेनिफिट ये होता है कोड से तो आपको टेन परसेंट ऑफ तो हमेशा मिलता है। फिर भी अगर कोई ऑफर चल रहा होता है, जैसे कि फिलहाल अभी ऑफर चल रहा है, अगर आप छह महीने का लेंगे तो वन मंथ एक्स्ट्रा आपको सब्सक्रिप्शन मिलता है। तो इस तरीके से आपको बारह महीने और चौबीस मंथ सभी में है, तो कभी भी कोई भी ऑफर मिलेगा इस कोड को लगाना, आपको सब्सक्रिप्शन में आपको बेनिफिट मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों सब्सक्रिप्शन आपको कंप्लीट बैंक का मिलता है, जितने भी टीचर्स बैंक कैटेगरी को पढ़ाते हैं सारी क्लासें मिल जाएगी, maths, reasoning, english, GA, Hindi सब मिल जाता है आपको, आप आराम से उसको पढ़िए, ठीक है। आ जाइए। इसके बाद दोस्तों Ask a Doubt एक न्यू फीचर है Unacademy पर, आप लोग Ask a Doubt में अपने क्वेश्चन पूछना शुरू कर दो। बैंक एग्जाम कैटेगरी में लाइव हो चुका है, english से क्वेश्चन पूछो, कोई दिक्कत समस्या है दोस्तों बताइएगा, टीम बैठी हुई है आपका आंसर करने के लिए। आप Ask a Doubt क्वेश्चन पूछेगा। इसके अलावा दोस्तों हर संडे आपका ibps clerk मेंस का टेस्ट होता है, इसको भी जरूर दिया करो। टेस्ट देने के लिए भी आपको एनरोल करना है, इसी कोड को लगाना है, एनरोल कर लो, एनरोलमेंट बहुत जरूरी है। इसके अलावा दोस्तों आप लोगों के लिए Unacademy bank कॉम्बैट होता है एवरी संडे, संडे भी होगा, इस कोड को लगाना AVP10, आपकी ये जाकर टेस्ट इसको भी देना। टेस्ट देने के लिए आप बेहतर तरीके से जितना ज्यादा टेस्ट दोगे उतना ज्यादा सीखते जाओगे, तो सीखते जाओ और आगे बढ़ते जाओ। मेरी शुभकामनाएं दोस्तों आप सभी के साथ में। I wish you all the best. मिलते हैं दोस्तों आप सभी से हम लोग अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, जय हिंद, जय Bharat. Thank you very much दोस्तों, thank you.
नमस्कार दोस्तों, वी आर लाइव, हम लोग जुड़ चुके हैं लाइव। मेरा नाम है Vishal Parihar और आप लोगों का स्वागत है आज खास इस सेशन में। सुबह से हम लोग पढ़ रहे हैं और सेकंड सेशन है आज के दिन का, तो एक बार फिर से ढेर सारी शुभकामनाएं गणतंत्रता दिवस की, हैप्पी रिपब्लिक डे। और आप सभी लोगों के लिए आज मैंने एक टास्क दिया हुआ है, उस टास्क को आपको कंप्लीट करना है और आज शाम को मैं पूछूंगा ये टास्क कितने लोगों ने किया। एक जिम्मेदार नागरिक होने का फर्ज निभाना है। टास्क मैं रिपीट करता हूं, टास्क आज का यह है आपका कि आपके छोटे भाई बहन या छोटे जो भी बच्चे आपको मिलते हैं जो आपके आसपास हैं, उनको आपको सिखाना है कि असल में रिपब्लिक डे हम क्यों सेलिब्रेट करते हैं एक साधारण भाषा में, कॉन्स्टिट्यूशन की वैल्यू क्या है हमारी लाइफ में, उनको साधारण भाषा में समझाना है। क्या कॉन्स्टिट्यूशन हमारी लाइफ को सही डायरेक्शन में बढ़ने देता है, किस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन हमें सेफ महसूस होने देता है, किस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन ही है जिसका होना बहुत जरूरी है, जिसकी वजह से हम सभी लोग अच्छे से जी पा रहे हैं, सब अपने काम अच्छे से कर पा रहे हैं। तो ये आपका टास्क है जिसको आपको करना है। अपने छोटे भाई बहन, दो चार लोगों को भी अगर आपने अच्छे से समझाया तो बस ये आपकी सक्सेस होगी, है ना। क्योंकि छोटे बच्चों को समझ नहीं आता कि what is constitution and what it is basically, है ना, तो उनको तो बस मौज करनी होती है। तो छोटे बच्चों को आप समझाएंगे भारी भरकम शब्दों में नहीं, आसान आसान शब्दों में, ताकि उनको भी समझ में आए कि इन भैया ने, इन दीदी ने हमें कुछ समझाया है और वो उनके दिमाग में रहेगा हमेशा। ठीक है, चलिए दोस्तों, खत्म आपने ये बात खत्म करके आगे बढ़ते हैं और आज का सेशन शुरू करते हैं। आज का सेशन दोस्तों हमने फिल इन दी ब्लैंक्स का सेशन रखा है और दोस्तों ये session fill in the blanks का पार्ट वन है। अभी हम लोगों ने दो पार्ट करे हैं एरर डिटेक्शन के। आप में से अगर लोग नए हैं आप लोग तो पुरानी वीडियो को जाके जरूर देख लेना, इसी की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी, वरना आप सर्च करना SBI clerk fill in the blanks, SBI clerk error detection by Vishal sir, आपको मिल जाएगा। अब साथ में दोस्तों मैं आपको यह बता दूं, आज हर एक क्वेश्चन को हम बिल्कुल जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं। जीरो से कहने का मतलब है कि मैं आज आपको यह बताऊंगा कि जब fill in the blanks exam में आते हैं तो कितने कितने टाइप के आते हैं। अभी आपको पता नहीं होगा तो मैं वो सब आपको बता देता हूं, आपको एक आइडिया मिल जाएगा, मजा आ जाएगा। जैसे कि दोस्तों आप एग्जाम में जाओगे ना तो फिल इन दी ब्लैंक्स के टाइप समझो और इसको नोट कर लो। Type number one, type number one दोस्तों यह होता है कि आपके यहां फिल इन दी ब्लैंक्स आता है कंजंक्शन पर बेस्ड। अब आप कहोगे ये conjunction based fill in the blanks क्या होते हैं? अभी मैं पहला क्वेश्चन कराऊंगा, इसी पर ही बेस्ड होगा। कंजंक्शन बेस्ड क्या होता है कि आपको यह बताना होता है कि यहां बट आएगा, आपको यह बताना होता है कि यहां हाउएवर आएगा, आपको बताना होता है यहां पर इफ आएगा, आपको बताना होता है यहां एंड आएगा, क्या आएगा। So this is the type number one जहां कंजंक्शन बेस्ड आपका फिल इन दी ब्लैंक्स आता है। और क्लर्क का कोई भी एग्जाम हो, प्रीवियस ईयर पेपर उठा के देखना, बहुत सारे क्वेश्चन आपको कंजंक्शन बेस्ड मिल जाएंगे, that will increase your confidence. तो ये आप करेंगे तो पहला क्वेश्चन ही दिखा दे रहा हूं मैं आपको, तो आपको एकदम डायरेक्टली पता चल जाएगा अच्छा इस तरीके का हमारा क्वेश्चन होता है और ये हमें समझना होता है, है ना।
तो एक बार मैं आपको यही दिखा देता हूं, ठीक है, और टाइमर के साथ दिखाता हूं। क्वेश्चन नंबर वन आपके लिए, here it is, ये रहा कंजंक्शन बेस्ड, आपको बताना है। कम ऑन, तीस सेकंड ले रहे हैं, अगले तीस सेकंड में मैं समझाऊंगा। बताइए आंसर। तीस सेकंड हो गया, आंसर आना शुरू हो गया। इफ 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 इफ, शाबाश। हम्म, ऑप्शन नंबर वन भी आ रहा है। If and option number one, if मतलब फोर, ऑप्शन नंबर वन यानी कि अनलेस। अब आप देख पा रहे हो, this is the reality in the comment box, students are going with different different options. अब आप सुने दोस्तों, आपको पहचानना है कि कौन सा सही होगा, जिसे हम बोलते हैं कंजंक्शन बेस्ड। कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है, फिल इन दी ब्लैंक्स में ऐसे पूछ लिया गया। यहां अब आपका फिल इन दी ब्लैंक्स में उस कंजंक्शन की नॉलेज होना बहुत जरूरी है कि उसको इस्तेमाल कैसे करते हैं। वो नॉलेज हमें कहां से मिलेगी? जब हम उसका बेसिक पढ़ रहे होंगे ग्रामर में, यानी कि ग्रामर का कनेक्शन है इस क्वेश्चन में, पढ़ के देखते हैं। Dash chief minister helps, chief minister help करता है, we are going to face problem in receiving the fund, हमें प्रॉब्लम फेस करने जा रहे हैं फंड को रिसीव करने में। अब आपने इतना समझा, अब आप थोड़ा और लॉजिक लगा रहे हैं, यानी कि जब तक कि कोई चीफ मिनिस्टर हेल्प नहीं करता तब तक हमें क्या है कि प्रॉब्लम होती रहेगी फंड को रिसीव करने में। यानी इसका सेंस ये जा रहा है कि जब तक कोई चीफ मिनिस्टर मदद नहीं करेगा तब तक क्या है कि हमें प्रॉब्लम फेस होती रहेगी फंड को रिसीव करने में, हमें फंड नहीं मिलेगा। Don't you think this is the logic? हाँ, यही लॉजिक है। जब तक कि कोई चीफ मिनिस्टर हेल्प नहीं करेगा तब तक मुझे फंड रिसीव करने में मदद नहीं मिलेगी या फंड रिसीव करने में मुझे प्रॉब्लम आती रहेगी। ये वही सेंस बन रहा है, जब तक ये नहीं होगा तब तक वो नहीं होगा, जब तक ये नहीं होगा तब तक वो नहीं होगा। तो जब तक ये नहीं होगा तब तक वो नहीं होगा, जब तक ये नहीं तब तक वो नहीं। ये जो लॉजिक पूछा जाता है ना, ये लॉजिक आता ही इसी से है, अनलेस से या फिर अंटिल से। इतना समझ में आया दोस्तों? ये लॉजिक या तो अनलेस से आएगा या अंटिल से आएगा, इन दो चीजों से आता है लॉजिक, अनलेस और अंटिल।
अब मैं आपको एक कमाल की बात बता दूं, अनलेस और अंटिल में इनके यूजेस में, which is very very often asked, बहुत बार पूछा जाता है एग्जाम में, अनलेस और अंटिल को कैसे यूज करते हैं, वो आपके इसको क्वेश्चन को और परफेक्ट बना देगा। हालांकि मैक्सिमम लोगों ने बता दिया यहां पर अनलेस, और कुछ लोग यहां पर अभी भी अंटिल पर आ रहे हैं। It's okay, it's okay दोस्तों, अब मैं आपको समझा देता हूं इसका यूजेस। जब कभी भी ये कंडीशन ही तो बताई जा रही, जब तक ऐसा नहीं हो जाएगा तब तक वैसा नहीं होगा। जब जब कंडीशन बताई जा रही है, जब तक ये नहीं हो तब तक वो ना हो, जब तक ये नहीं तब तक वो नहीं, ऐसा करके दिया होता है ना कंडीशन, आप यूज करते हो दोस्तों अनलेस। अनलेस जैसे कि आपने कहा कि अनलेस you study, जब तक पढ़ाओ पढ़ोगे नहीं, unless you study you will not get more marks, तब तक आपको ज्यादा मार्क्स नहीं मिलेंगे। हमने देखा जब तक पढ़ोगे नहीं तब तक आपको मार्क्स ज्यादा नहीं मिलेंगे। कंडीशन है जब तक ये नहीं होगा, ये कंडीशन है। जनरल जब बात होती है तब हम दोस्तों अनलेस यूज करते हैं। और अगर इसी कंडीशन में हम समय की भी बात कर दें, इसी कंडीशन में दोस्तों अगर हम समय की भी बात कर दें, टाइम की भी बात कर दें, तब हम दोस्तों अंटिल यूज करते हैं। बात समझ में आ रही है? अगर हम समय की टाइम की भी बात कर दें तब हम यूज करते हैं अंटिल। बहुत ध्यान से देखो, कभी नहीं भूलोगे, जिंदगी में नहीं भूलोगे, कितना भी कोई कंफ्यूज करे एक एग्जामिनर। आपने लिखा ऐसे करके, समय की बात करें, अंटिल अंटिल you return, जब तक आप लौटोगे नहीं, he will not go there, ये वहां नहीं जाएगा। क्या कहीं सेंस आ रहा है टाइम का? जब तक कि आप लौटोगे नहीं तब तक वो नहीं आएगा। जब तक कि आप लौटोगे नहीं, अनटिल you return, जब तक कि आप लौटोगे नहीं, that means it gives you sense of time. ये आपको टाइम का सेंस दे रहा है। बहुत शानदार तरीके से दिमाग में सेट रखना है, चाहे फिल इन दी ब्लैंक्स आ जाए, चाहे एरर आ जाए, मुझे बहुत एकदम बारीकी से समझना है। जहां टाइम की बात होगी we need to use until, और जहां टाइम नहीं है सिर्फ कंडीशन है, वहां पर हम अनलेस यूज करते हैं। बोलो समझ में आए कि नहीं? एवरीवन, जितने बच्चे देख रहे हैं एक बार बड़े ध्यान से देखा हमने, अंटिल और अनलेस हमें समझ में आया इसकी कंजंक्शन के यूजेस, और यहां आप आते हैं, यहां देखकर समझ में आता है अनलेस चीफ मिनिस्टर हेल्प्स, जब तक कि चीफ मिनिस्टर मदद नहीं करेंगे, we are going to face problem in receiving the fund, तो हमें प्रॉब्लम फेस करती रहने पड़ेगी फंड को रिसीव करने में। यानी कि जब तक ये नहीं होगा तब तक ऐसा होता रहेगा या तब तक ऐसा नहीं होता रहेगा। दोनों तरीके के सेंटेंसेस होते हैं, पर ध्यान रखना है अनलेस यूज होगा ओनली इन कंडीशन और अंटिल यूज होगा कंडीशन के साथ टाइम भी लगेगा।
तो ये हो गया दोस्तों टाइप नंबर वन जिसको मैंने आपको बताया। ओके, ये हम समझ गए फिल इन दी ब्लैंक्स का एक टाइप आता है जो कंजंक्शन बेस्ड फिलर्स होते हैं। सबने सीख लिया कंजंक्शन बेस्ड फिलर्स, बोले जी सर डन। अब मैं इसके बाद आगे बढ़ता हूं और एक इस इफ को और बता देता हूं, इफ और अनलाइक ये कैसे यूज होता है ना, इतना पता चल जाएगा तो और मजा आ जाएगा। तो इफ और अनलाइक को और देख लो। इफ बड़ा साधारण है, इफ ऐसे यूज होता है अगर ऐसा हो अगर वैसा हो। इफ तो बहुत सिंपल है, इफ कब यूज होता है, अगर ऐसा हो, है ना, यदि ऐसा हो। हम ऐसे करके हिंदी में लिखते हैं कि अगर ऐसा हो यदि ऐसा हो तो ठीक है, तब हम यूज करते हैं इफ को। और ये अनलाइक कैसे यूज करते हैं, अनलाइक कैसे यूज करते हैं मालूम है? जो लोग फेसबुक के ज्यादा दीवाने हैं, अरे दीवानो <laughs> फेसबुक को पहचानो। फेसबुक में पहले दो ऑप्शन आते थे, एक आता था लाइक का और एक ऑप्शन आता था अनलाइक का। एक ऑप्शन आता था लाइक का और एक ऑप्शन आता था अनलाइक का। वो डिसलाइक का ऑप्शन नहीं आता, वो तो यूट्यूब पे आता है। एक आता है लाइक का और एक आता है डिसलाइक का। पहले एक आता था लाइक का और एक आता था अनलाइक का। उसका मतलब मैं बताता हूं क्या था, उसका लॉजिक मैं बताता हूं क्या था। फेसबुक यूट्यूब की तरह नहीं था पहले, है ना, आज फेसबुक यूट्यूब की तरह भी है। फेसबुक का मतलब यह था कि एक ऐसी बुक जहां पर आप अपने रिश्तेदारों, अपने दोस्तों, अपने जान पहचान वाले लोगों से मिलते हो। आप उनके जैसे हो तो आप उनको लाइक करते हो, आप उनके जैसे हो तो आप उन्हें लाइक करते हो। किसी का फोटो देखा, अच्छा ये तो मेरा दोस्त है, थम्स अप, यानी आपने उसे लाइक किया, यानी आप उनके जैसे हो, आप उन्हें जानते हो, आपका उनसे कोई ना कोई संबंध है, that is the like. और अनलाइक अगर आपने किया, यानी कि आप उन्हें नहीं जानते, अगली बार से उनकी फोटो आपको दिखेगी भी नहीं। आपने अनलाइक किया, अनलाइक का मतलब डिसलाइक नहीं, अनलाइक मतलब आप उनके जैसे नहीं है, आप उनके जैसे नहीं है, उनके जैसे ना होना, उनके जैसे ना होना, उनके जैसे ना होना अनलाइक होता है। समझ में आया? उनके जैसे होना लाइक, उनके जैसे ना होना अनलाइक, तो उसका इस्तेमाल भी ऐसे ही होता है। हमने कहा कि यू ऑलवेज स्टडी, तुम हमेशा पढ़ते हो, अनलाइक योर फ्रेंड, यानी कि तुम्हारा दोस्त है वो नहीं पढ़ता, अनलाइक यानी कि वो वैसा नहीं करता जैसा तुम करते हो। या फिर हमने कहा unlike your friend you don't study, यानी कि आपका फ्रेंड स्टडी करता, आप नहीं करते। मतलब समझो कैसे लगता है। हमने कहा unlike your friend you don't study, इसका मतलब पता है क्या हुआ? Unlike your friend you don't study मतलब आप पढ़ाई नहीं करते, ये तो समझ में आ रहा है। अनलाइक योर फ्रेंड यानी कि तुम्हारा दोस्त तुम्हारे जैसा नहीं है, इसका मतलब वो तो पढ़ाई करता है, वो पढ़ाई करता है। सेंस समझ में आया दोस्तों किस तरीके से उसे यूज करते हैं, बताओ।
सभी लोग बताओ समझ में आया सेंस कैसे करके हम इसे यूज करते हैं? वो तो आज का टाइम युग बदल गया है, जिसका मतलब जिसकी फोटो पे ज्यादा लाइक उसको लोग ज्यादा पसंद कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। लॉजिक कुछ मतलब ऐसा है, सॉरी सॉरी ऐसा नहीं कर रहा, ऐसा नहीं है, ये लॉजिक कुछ और था जिसको लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। ये लाइक अनलाइक कंजंक्शन है, वो लाइक डिसलाइक वर्ब होती है। I like you, मैं तुम्हें पसंद करता हूं, आय हाय, आई डिसलाइक यू, मैं तुम्हें पसंद नहीं करता, ये वर्ब है, है ना, और ये कंजंक्शन थे। I liked you, मैंने तुम्हें पसंद किया, आई डिसलाइक्ड यू, मैंने तुम्हें पसंद नहीं किया, ये वर्ब है। अंतर समझ में आया दोस्तों? मुझे बोले जी सर अंतर समझ में आ गया, है ना, समझ में आ गया, बढ़िया, रियल लाइफ एग्जाम्पल परफेक्ट ना, <laughs> बहुत बढ़िया, समझ गए। यानी कि ये था हमारा पहला टाइप का कंजंक्शन, जो कि पहले टाइप का फिल इन द ब्लैंक जो कि कंजंक्शन बेस्ड पूछ लिया जाता है, और हमने ऐसे फोकस करना है कि ठीक है अब इस पर बेस जिस तरीके के आएंगे हमने दिमाग लगाना है, ठीक है। पहला सब लोग सीख गए, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। सेशन यहां तक अच्छा लग रहा है, बढ़िया लग रहा है, लाइक बटन पर प्रेस करके आप लोग अपनी पसंद मुझे बता सकते हो। ये वाला लाइक है कि आप पसंद करते हो, Vishal sir को पसंद करते हो तो Vishal sir के सेशन में वीडियो पे थम्स अप देना। Vishal sir को नहीं, Vishal sir का कंटेंट पसंद करते हो तो Vishal sir को क्या ही पसंद करोगे यार, हैं। हेलो, चलो इसका आंसर करेंगे सभी लोग, और इसका आंसर करोगे मजेदार तरीके से, बढ़िया चीज भी सीखोगे। चलो ग्रामर बेस्ड है। चलो दोस्तों एक मिनट अपना हो चुका है यहां पर, और अब ये क्वेश्चन किस पर बेस्ड है? ये फिल इन दी ब्लैंक्स के क्वेश्चन मैं बता रहा हूं। फिल इन दी ब्लैंक्स, वो फिल इन दी ब्लैंक्स जो कि ग्रामर बेस्ड होते हैं।
अभी हमने देखा ग्रामर में कंजंक्शन बेस्ड, और अब वो जो टेंस पर बेस्ड, वर्ब पर बेस्ड, यानी कि ग्रामर बेस्ड फिलर्स है। ये यहां पर शब्द का मतलब से मतलब नहीं है, ग्रामर के मतलब से मतलब है। अब जरा सुनो क्या लिखा है, फिर आपको ग्रामर लगानी है, है ना। Usually when the local festival is a week away, usually जब लोकल फेस्टिवल एक के लिए एक हफ्ता रह गया हो कि एक हफ्ते बाद कोई एक लोकल फेस्टिवल होना है। ये लोकल का मतलब ये नहीं कि ये प्रोडक्ट लोकल है, ये प्रोडक्ट ओरिजिनल है। लोकल मतलब एक ऐसा फेस्टिवल जो पर्टिकुलर उसी जगह पर मनाया जाता है, वो लोकल फेस्टिवल कहलाता है, है ना, कि वो लोकली मनाया जाता है, वो उतनी जगह पर मनाया जाता है। तो ऐसा कोई फेस्टिवल जिसको लेकर एक हफ्ता बचा हो, the number of customers in the shop dash, तो शॉप में जो नंबर ऑफ कस्टमर्स हैं देखकर मालूम पड़ जाता है वो बढ़ते हैं। हमें लॉजिक ये समझना है, ग्रामर हमारी ये कहती है दोस्तों, हमने देखा the number of customers in the shop, shop में कस्टमर्स का जो नंबर है, सब्जेक्ट क्या है, दी नंबर। शॉप में जो कस्टमर्स का नंबर है, सब्जेक्ट क्या है दोस्तों, दी नंबर। तो आपको वर्ब भी किसके अकॉर्डिंग लगानी है, दी नंबर के अकॉर्डिंग। और हमेशा याद रखिए द नंबर अगर कभी लिखा होता है तो वो हमेशा सिंगुलर सब्जेक्ट कंसीडर होता है। दोस्तों ये है सब्जेक्ट और इसको हमेशा सिंगुलर ही कंसीडर किया जाता है, क्योंकि ये फिक्स्ड होता है ना, आर्टिकल the से डेफिनेट होता है। वही अगर ए नंबर लिखा होता दोस्तों, मैं यहां लिख दे रहा हूं, अगर सब्जेक्ट के प्लेस पर दोस्तों ए नंबर लिखा होता ना, तो ये आपका प्लूरल सब्जेक्ट कंसीडर होता। तब जब ये सब्जेक्ट हो जाता दोस्तों, आपका ये प्लूरल सब्जेक्ट कंसीडर किया जाता। ये आपका सिंगुलर सब्जेक्ट कंसीडर किया गया है, ये आपका प्लूरल सब्जेक्ट कंसीडर किया जाता। इसे जिसको नहीं पता आप, आप समझ लो। तो अब आपने देखा दोस्तों सिंगुलर सब्जेक्ट है, वर्ब भी सिंगुलर चाहिए, और प्रेजेंट में लिख रहे हैं वर्ब सिंगुलर होती है तो वर्ब में एस और एस लगता है। वो कहां दिया है, ओनली ऑप्शन नंबर 4 में दिया है, यानी कि यह हो जाएगा the number of customers in the shop increases, वो बढ़ते हैं। एक हफ्ते बाद कोई फेस्टिवल होने वाला है, दुकान में फिर लोगों की तादाद बढ़ने लग जाती है, लोग खरीदारी करते हैं, है ना, चलो खरीद ले रहे हैं। तो वो सारे काम, काम हमने यहां पर देख लिया। समझ गए? मुझे बोले यस सर समझ गए, डन। मुझे बोले जय सर जी डन, हाँ very good very good very good, सबको समझ में आ गया, शाबाश, वेरी गुड। हाँ हाँ राइट करके आजकल ये वाला साइन भी बहुत से लोग देने लग गए हैं, सर राइट। इसका क्या मतलब होता है राइट? अरे ये वो वाला साइन तो नहीं है, कौन सा एक वो आता है, पहले आता था वका जाका वाला, क्या नाम था उसका, रोडीज टाइप का होता था उसका, ऐसी कुछ करके साइन था, है यूं करके पता नहीं क्या साइन था, बिल्ली की दो कान नाक की तरह। ऐसा साइन का क्या मतलब है मेरे को बता दिया करो यार, है ना, सबको समझ में आ गया? अच्छा साइन हो तभी बताना, उल्टा सीधा साइन मत करना। चलो अब ये क्वेश्चन है दोस्तों आपके लिए अगला, ये क्वेश्चन है वर्ड बेस्ड फिलर, करो।
टाइप नंबर थ्री है, बताओ। ओके, टाइम्स अप। अब दोस्तों ये वर्ड बेस्ड जो फिलर होते हैं ना, यहां पर आपको वर्ड का मतलब पता होगा तभी आप इसका आंसर कर पाओगे। और कई बार क्या होता है वर्ड के मतलब हमें पता होते हैं बट उसके यूजेस नहीं पता होते तो गड़बड़ हो जाता है। अब जैसे कि यहां आप देखो, प्रोवाइड का मतलब किसी को कुछ दे रहे हैं आप, गिविंग का मतलब भी किसी को कुछ दे रहे हैं आप, दोनों का मतलब सिमिलर हो गया। कैप्टिवेट का मतलब होता है किसी को बंदिश बंद कर देना, मतलब लिमिटेशन में उसे बांध देना, कैप्टिवेट। प्रिज्यूम किसी के बारे में कुछ अनुमान लगाना। ऑफर का मतलब भी किसी को कुछ देना। तो एक तरीके से आप ये और ये और ये तीनों का मतलब एक ही सा लग रहा है, है ना, बट इन तीनों के यूजेज में अंतर है कि कब हम किस वर्ड को यूज करते हैं। क्वेश्चन पढ़ेंगे। The company has discontinued, company ने रोक दिया, कंटिन्यू कर रही है कंपनी तो लगातार चल रही है कोई काम, डिसकंटिन्यू यानी रोक दिया। The company has discontinued the practice of dash the staff with the free lunches, यानी कि कंपनी कुछ स्टाफ को देती है, फ्री लंच देती है, है फ्री लंच देती है, पैंतीस रुपए की थाली <laughs> है ना, लंच वाला, तो फ्री लंच देती है कंपनी। तो कंपनी जिस भी सर्विस को देती है वो कंपनी उस सर्विस को प्रोवाइड करती है। आप हमेशा एक ही वर्ड यूज करेंगे, that is providing. कोई भी फैसिलिटी दी जाती है वो फैसिलिटी हमेशा प्रोवाइड की जाती है, इस बात को आप अपने दिमाग में रख लो। अगर आप रीडिंग करते हो तो ये बात मतलब आपके दिमाग में कभी का डाउट क्रिएट होने ही नहीं देगी कि कंपनी किसी काम को अगर फैसिलिटी दे रही है तो वो होगा क्या, वो सिर्फ और सिर्फ होगा प्रोवाइड, कुछ और नहीं होगा। वो सिर्फ और सिर्फ होगा प्रोवाइड। कंपनी आपको क्या प्रोवाइड करती है, जैसे कि जिस बैंक में आपका सिलेक्शन होगा तो आप कहोगे बैंक हमें क्या प्रोवाइड करती है, क्या बैंक हमें न्यूज़पेपर का ढाई सौ रुपया देती है, क्या बैंक हमें पंद्रह लीटर पेट्रोल का पैसा देती है कि नहीं देती। तो वो चीजें बैंक आपको प्रोवाइड करती है, ना ऑफर करती है ना गिविंग, वो प्रोवाइड करती है। फैसिलिटीज है साथ के साथ मिलती है, हमेशा यूज करो प्रोवाइड वर्ड, ठीक है। कैप्टिवेट तो मतलब चंगुल में पकड़ लेना होता है, उसे आगे ना निकलने देना। और प्रिज्यूम मतलब किसी के बारे में सोचना, अज्यूम कर लेना किसी चीज के बारे में, that is presume.
सबको समझ में आ गया? मुझे एक बार जरा सब लोग एक बार करके बता दें, अपना अपना यहां पर लिखकर बता दें, मतलब कि सर समझ में आ गया है ना, बढ़िया ना, ओके चलो बहुत बढ़िया। क्वेश्चन थ्री तो हमने कर लिया यार, शानदार है। हम्म? आओ क्वेश्चन थ्री का मतलब अब आगे बढ़ते हैं हम लोग यहां पर, ए ए ए ए इधर। अब देखो वही क्वेश्चन है, थोड़ा सा अब ये बड़ा हो गया क्वेश्चन, लैंग्वेज थोड़ी सी आपकी हल्की सी मॉडरेट आई, कोई दिक्कत नहीं, मॉडरेट लैंग्वेज में करेंगे, सब करेंगे, बताएं, करने की कोशिश करें से बताएं। आंसर करना शुरू करे हैं लोगों ने, आंसर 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 आना शुरू हुआ, वन आ रहा है, सी आ रहा है। अब हम इसे पढ़ते हैं। सब लोगों के अंदर एक आ, आंसर करने के बाद एक चीज जरूर बनी रहती है कि यार मैंने आंसर किया है, क्या मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूं? जब आपको यह लगने लगता है कि you are hundred percent sure, इसका मतलब है कि अब आपको उस लेवल के ऊपर बढ़ने की जरूरत है। बट अगर लिखने के बाद भी आपको लगता है you are not so much sure, अब आप कोई कैलकुलेटर तो है नहीं कैलकुलेट करके निकालोगे how much percent you are sure, but you are not sure जब ना, तो बड़े ध्यान से उसके यूजेस समझना, इसके यूजेस समझते हैं। Martin Luther strive for justice, इन्होंने मतलब स्ट्राइव किया, स्ट्राइव का मतलब होता है मशक्कत करना, लड़ना, झगड़ना और कोशिश करना कुछ अचीव करने की। दैट कोशिश is called strive, उसे बोलते हैं strive. So Martin Luther strive for justice, justice के लिए उन्होंने स्ट्राइव किया यानी मशक्कत करी, एंड फॉट अगेंस्ट अटेम्प्ट्स, और ऐसी कोशिशों के अगेंस्ट उन्होंने लड़ाई भी करी, to dash ignorant peasants, ignorant peasants को डैश करने के लिए। पीजेंट्स बोला जाता है किसानों को, गरीब किसानों को। इग्नोरेंट मतलब हो जाता है वो लोग जिस पर ध्यान ही नहीं दिया गया, वो इग्नोरेंट हो गए। इग्नोरेंट पीजेंट्स मतलब वो लोग, वो किसान जिसको ध्यान नहीं दिया गया। Ignorant peasants in the medieval ages, तो उनकी डैश को, अब उन किसानों के साथ क्या किया गया होगा, टू डैश टू इन्फ्लुएंस, अगर किसानों को इन्फ्लुएंस किया जा रहा है तो क्या इसके खिलाफ लड़ेंगे? ऐसा कुछ तो लिखा नहीं कि इन्फ्लुएंस करके कुछ गलत कर दिया, कुछ ऐसा करके तो लिखा नहीं है। यानी हमें तो नेगेटिव वर्ड चाहिए, तो इन्फ्लुएंस आपका टर्म नहीं बन पा रहा है। एक अगला देखा to change ignorant peasant, change का मतलब बदलना होता है, कोई मतलब कोई लॉजिक ऐसा नहीं बना। अगला दिया exploit. Exploit is the term दोस्तों, इसको यूज करते हैं हम दो तरीके से। जब ये इंसानों के साथ यूज होता है ना वर्ड, ह्यूमन के साथ एक्सप्लॉइट, तो उसका मतलब है उससे बहुत ज्यादा काम करवा लेना, पैसा कम देना, उससे निचोड़ लेना, शोषण कर लेना। तो जब ऐसे शोषण करने का मतलब आता है ना, तब दोस्तों हम यूज करते हैं इसको ह्यूमन के साथ एक्सप्लॉइट। और किसानों के एक्सप्लॉइट करने का ही मतलब आ रहा होगा, तभी वो लड़े होंगे उसके अगेंस्ट, है ना। इग्नोरेंट पीजेंट्स को एक्सप्लॉइट करने की बात हो रही होगी, उनको एक्सप्लॉइट किया तो ये तो हो गया सी वाला, ये एब्सोल्युटली लग रहा है। लेकिन और भी ऑप्शंस को ध्यान से देखना। डी दिया corrupt, to corrupt ignorant peasants, ignorant peasants को वो करप्ट कर देंगे, नहीं, ऐसे आप किसी को करप्ट नहीं कर सकते ना कि मैंने इनको करप्ट कर दिया। क्या करप्ट कर दिया? या तो वो खुद करप्ट है या वो करप्शन कर रहा है, वो किसी व्यक्ति को करप्ट नहीं कर सकते ना, तो करप्ट का नहीं बना, डिस्चार्ज भी नहीं बन पाएगा। तो आपने देखा डिस्चार्ज का इस्तेमाल होता है यूजुअली तब जब आप अपनी सर्विस, अपना काम कर रहे होते हो, तो काम अगर आप कर रहे हो तो काम सर्विस आप डिस्चार्ज करते हो, तो वो डिस्चार्ज का यूज नहीं आया। Option number C is the right answer. ये दो तरीके से यूज होता है दोस्तों, ह्यूमन के साथ यूज होता है शोषण के सेंस में, ये हमेशा नेगेटिव सेंस देता है। लेकिन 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 यही एक्सप्लॉइट दोस्तों दूसरी तरीके से भी यूज होता है। दूसरी तरीके से यूज होता है रिसोर्सेस के सेंस में, रिसोर्सेज, और ये नेगेटिव नहीं होता रिसोर्सेज के सेंस में। जहां हमने कहा रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट किया तो इसका मतलब है उसका आपने पूरा इस्तेमाल किया, make full use of something, make full use of something. For example आपके सामने दी हुई है Vishal sir, Arun sir, Puneet sir की वीडियोस, और अगर आपने क्या वीडियोस को एक्सप्लॉइट किया, क्या उन रिसोर्सेज से आपने पूरा सीखा, क्या उनको आपने पूरे तरीके से इस्तेमाल किया, अगर हां किया तो that means you have exploited the videos. ये आपका नेगेटिव नहीं, ये पॉजिटिव हो जाएगा। नेगेटिव बनता है जब इंसानों की बात होती है, पॉजिटिव बन जाता है जब चीजों की, मटेरियल की या फिर रिसोर्सेस की बातें होती हैं। क्या ये दोस्तों आपको समझ में आ गया? सभी लोग मेरे को बताएं। जी सर एब्सोल्युटली समझ में आ गया। मैं पूरी कोशिश कर रहा हूं दोस्तों आराम आराम से सब अच्छे से समझाने की हर एक वर्ड की, ताकि आपको बढ़िया से समझ में आए। मुझे एक बार सब लोग बताएं जी सर बढ़िया समझ में आ गया, हमें कोई दिक्कत नहीं है, है ना। फिर दोस्तों हम बढ़ते हैं आगे, है ना, फिर हम दोस्तों बढ़ते हैं आगे। सब लोग एक बार बोल दो, है ना। वेरी गुड, वेरी गुड, शाबाश।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आ जाओ दोस्तों, आगे बढ़ते हैं ना। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए ये रहा। अब ये वो वर्ड आगे जिनके मतलब जानने के लिए थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन आप इसे भी कर पाओगे। जरा करने की कोशिश करेंगे आप, इनके मतलब बताएं यहां पर, है ना। इसके आप मतलब बताओ फटाफट से, वर्ड और इसके मतलब। चलो दोस्तों, एक मिनट अब आपका हो रखा है खत्म। अब इस क्वेश्चन का आंसर करने के लिए हमें थोड़ा वर्ड की नॉलेज होनी जरूरी है। अगर हमें सच बात तो यह है, वर्ड का मतलब नहीं पता होगा तो फिर हम कभी नहीं कर पाएंगे। उसके लिए तो फिर तुक्का हो जाएगा कि यार सही हुआ कि गलत हुआ। अब मैं आपके लिए सजेशन ये दूंगा, हर एक वर्ड का मतलब आज आपको यहां लिखना है। साथ ही साथ डेली the hindu editorial और गूगल न्यूज आप पढ़ते हैं, पढ़ते हैं ना डेली, आप जब उनको पढ़ते हैं तो वहां जो वोकैब आते हैं आपको उनको लिखना है। तीसरी चीज सबसे ज्यादा बेहद इंपॉर्टेंट, कल भी मैंने क्लास की थी, आप मुझे बताएंगे कितने लोगों ने वो कल वाली क्लास ली थी। वो क्लास बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आपको वोकैब को और इंप्रूव करना है। Yesterday 3 PM on Unacademy special class, Unacademy special class मेरी डेली एक क्लास होती है 3 बजे। आप 3 बजे वाली क्लास कितने लोगों ने देखी थी? कल मैंने वहां पर फिल इन दी ब्लैंक्स के क्वेश्चन कराए थे। Those questions are very very important. उनको आप पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कौन सा वर्ड कितना डिफिकल्ट था, वो आप लोगों ने कल किया था। कितने लोगों ने वो क्लास करी थी कल वाली, आप दोस्तों मेरे को बताओ, क्योंकि ये अगर आप कर लोगे तो मजा आ जाएगा। सेम आज भी, आज भी टुडे, आज भी हम 3 बजे ये क्लास करेंगे, आप सभी लोग जरूर जरूर इस पर जुड़ना, तो आपकी ना वोकैबुलरी बहुत इंप्रूव हो जाएगी, क्योंकि मैं आपको करा ही उसी में से रहा हूं फिल इन दी ब्लैंक्स से, जो फिल इन दी ब्लैंक्स की जरूरत होती है। क्या ये बात समझ में आ रही? कई सारे लोग थे जिन्होंने लिखा अभी मी, वेरी गुड, शाबाश। यही मैं चाहता हूं दोस्तों, इस जितने भी कमेंट में आ रखे ना मी, इन सभी की तरह जो नहीं थे वो सब जरूर जरूर पढ़ना। आ जाओ, अब हम इनका इस्तेमाल पढ़ेंगे, इसके यूजेस को पढ़ेंगे।
स्टार्ट किया हमने, the strike will not end, ये जो स्ट्राइक है ये खत्म नहीं होगी। क्यों? क्योंकि because both the management and the workers, दोनों की दोनों मैनेजमेंट और जो वर्कर्स हैं आर डैश, दोनों की दोनों डैश हैं। डैश क्या है? पहला वर्ड है इंसिपिड। इंसिपिड का मतलब होता है टेस्टलेस, फ्लेवरलेस। क्या यहां किसी के फ्लेवर की बात होगी? मैनेजमेंट का भी फ्लेवर अच्छा नहीं है और वर्कर्स का भी फ्लेवर अच्छा नहीं है, कड़वा है फ्लेवर, <laughs> नहीं, कोई उन्हें खाएगा नहीं, कोई उन्हें चखेगा नहीं, फ्लेवर का मतलब नहीं आए आपका ये दोस्तों गलत हो गया। नहीं, टेस्टलेस लिख दे रहा हूं, है ना, समझ रहे हो मेरी बात? तो ये ऐसे करके बन गया। अगला वर्ड दिया इंट्रांजीजेंट। इंट्रांजीजेंट एडिटोरियल में बहुत बार यूज होता है, जिसका मतलब है आपने अपने दिमाग में एक थॉट बना लिया, अब आप रिजिड हैं, अब आप बदल नहीं रहे। तो जब जब ऐसा व्यक्ति हो जाता रिजिड है, हम नहीं बदलेंगे, तो फिर वो कैसे स्ट्राइक खत्म होगी? और ये एब्सोल्युटली बनेगा। The strike will not end because the management and the workers are intransigent, क्योंकि वो इंट्रांजीजेंट है, अकड़ू है दोनों के दोनों, अकड़े हुए खड़े हुए, हम तो नहीं मानेंगे, वो कह रहा हम भी नहीं मानेंगे, ना मानो। इसीलिए दोस्तों आपका इंट्रांजीजेंट बी तो हो गया आंसर। सी में आ गए इंट्रीकेट। इंट्रीकेट का मतलब होता है कोई भी चीज ऐसी है जो बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लिकेटेड है। तो अब अगर दोनों की दोनों कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लिकेटेड है, कोई कोई क्वेश्चन तो है नहीं, कोई सिचुएशन तो है नहीं जो कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लिकेटेड है, जो समझ नहीं आ रहा है, इसलिए आपका ये नहीं लगेगा, क्योंकि इसका मतलब क्या होता है, कॉम्प्लेक्स या फिर कॉम्प्लिकेटेड। समझ आ रही है दोस्तों बातें कि जी सर हम समझ रहे हैं। अगला वर्ड दिया इनएक्सप्लिकेबल। इनएक्सप्लिकेबल ऐसी कोई चीज जिसे एक्सप्लेन ना किया जा सके, that is inexplicable, unable to be explained, unable to be explained, जिसे एक्सप्लेन ना किया जा सके। सैडन्ड यानी कि बहुत ज्यादा एकदम सैड, दुखी हो जाना, ये तो समझ में आ ही गया। And the answer is option number B. दो लो, दो लो बोल दिया मैंने, मुझे बोलना था बोलो दोस्तों, दो लो हो गया। तो दोनों समझ आया कि नहीं समझ में आया मेरे को बताओ। यस सर समझ में आ गया हम सभी दोनों को, है ना। एक बार सब लोग मुझे बोले जी सर समझ में आ गया, बढ़िया, फर्स्ट क्लास, लिखकर बता दो सभी लोग। वेरी गुड, नॉट एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता, शाबाश, बहुत बढ़िया, सीखते जा रहे हो तुम लोग तो होशियार हो जाओगे यार बहुत जल्दी। इतनी जल्दी होशियार जब भी हो पाओगे जब आप डेली पढ़ोगे, बिना रुके लगे रहोगे, है ना, लगे रहना। और जब आपको ये लगे यार कि इतना पढ़ रहा हूं मैं फिर भी मैं नहीं कर पा रहा हूं, तो कमियां हैं, पूछो सर क्यों नहीं कर पा रहा हूं, मैं बताऊंगा कहां दिक्कत आ सकती है, है ना, बहुत जरूरी है। ऐसा हो ही नहीं सकता कि कोई व्यक्ति जो english में मेरी क्लास ले और उसके मार्क्स ही नहीं आ रहे, बर्बाद है ऐसी पढ़ाई से जिसके मार्क्स ना आए फिर ऐसे करके बर्बाद है वो टीचर भी। मैं खुद बर्बाद हूं अगर मैं मैं पढ़ा रहा हूं मार्क्स ही नहीं आ रहे, लेकिन मैं पढ़ा रहा हूं मेरे हिसाब से पढ़ो दोस्तों, मार्क्स जरूर आएंगे। आएंगे कैसे नहीं यार, करो एकदम बिल्कुल बेसिक से पढ़ते जाएंगे ताकि कभी पीछे ना हो पाए। बताओ। चलो भैया एक मिनट हो गया और यहां जो आंसर मैं देख रहा हूं ऑप्शन नंबर बी लगा दिया लोगों ने, प्राउड प्राउड प्राउड, उन्हें प्राउड महसूस होता था। अरे मदर टेरेसा आम व्यक्ति नहीं थी कि उन्होंने वो चार अच्छे काम किए, चारों अच्छे काम के लिए वो प्राउड महसूस कर पाए, नहीं थी वो। वो तो आम आदमी होता है जिसने एक अच्छा काम किया और जिंदगी भर उसी का ही प्राउड करता है कि किस बात का आपको प्राउड है, क्योंकि आज से 20 साल पहले मैंने कुछ ऐसा किया था और 20 साल तक क्या किया, 20 साल तक मैंने उसी काम का प्राउड किया ना। प्राउड गलत हो जाएगा, पढ़ो सेंटेंस क्या था, प्राउड एब्सोल्युटली गलत होगा। जानबूझकर मैंने यहां प्राउड लिखा हुआ ताकि देख के लगे कि अच्छा कुछ अचीवमेंट है तो प्राउड ही क्या होगा। नहीं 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 बच्चा गलत हो जाएगा। Mother Teresa was dash, Mother Teresa dash थी अबाउट हर अचीवमेंट्स, अपनी अचीवमेंट्स को लेकर, और वो अनविलिंग थी। ये अनविलिंग बता रहा है, अनविलिंग मतलब इच्छुक नहीं थी, अनिच्छुक थी, अनिच्छुक, उनका मन नहीं होता था to dash them before anyone, कि किसी के सामने उसका गुणगान किया जाए, किसी के सामने उसके बारे में डिस्कशन किया जाए, वो उसमें अनिच्छुक थी। यहीं से तो पता चल रहा है कि उन्हें प्राउड नहीं, मतलब फर्क ही नहीं पड़ता कि ठीक है हमने खूब अच्छा किया, ठीक है अब नॉर्मल है, गांधी जी टाइप है ना, गांधी जी का भी कुछ प्राउड करते थे कि हमने बहुत अच्छा कर दिया, नहीं, चाहे कितना भी अच्छा करते रहे वो सब बिल्कुल एकदम मॉडेस्ट टाइप से रहते थे। इसी वजह से दोस्तों प्राउड पूरी तरीके से गलत हो गया। क्या बन सकता है? Mother Teresa was modest, modest about her achievement. Modest का मतलब हो जाता है कि शिथिल टाइप का रहना, मतलब बहुत ज्यादा ऐसे एक्साइटेड ना हो जाना, ऐसे एकदम खुश होकर बहुत ज्यादा ना दिखाना, एकदम से अपने अचीवमेंट के बारे में गुणगान ना करना, ये मॉडेस्ट होता है, बहुत काम रहना। एक तरीके से जब आप काम रहते हैं ना, एकदम शांत टाइप का रहते हैं ना, उसे हम बोलते हैं कि वो बहुत मॉडेस्ट थी। तो मदर टेरेसा वाज मॉडेस्ट, वो मॉडेस्ट थी about her achievements and unwilling to discuss them before anyone. और किसी के सामने उस चीज को डिस्कस करने के लिए अनविलिंग ही रहते थे, हमने डिस्कस करा, ठीक है, हमने किया, अच्छा किया। And that is the right answer, option number A. Proud के चक्कर में दोस्तों गलत हो गया है ना, प्रमोट जब वही गलत हो गया। दूसरा अनश्योर और रिवील। अनश्योर तो ये होता है किसी के बारे में आप श्योर है कि नहीं, तो ये ऐसा तो कहा कोई काम नहीं हो रखा कि I am sure और I am unsure, है ना, कि इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर फोर या थ्री। आपने कहा three, are you sure? Four, this is called unsure, तो अनश्योर आएगा नहीं। हाँ, इग्नोरेंट मतलब जिसके बारे में जानकारी ना हो, पता ना हो, उसे हम बोलते हैं इग्नोरेंट। इमोडेस्ट, मॉडेस्ट का जस्ट ऑपोजिट हो जाएगा, ऑपोजिट लगा नहीं सकते, जब मॉडेस्ट थी वो इमोडेस्ट नहीं लगा सकते। और ये प्ले लिखा है, प्ले का मतलब किसी के सामने उसे खेल खेलना, वो सब तो नेगेटिव हो गया, इसलिए option number A is the right answer. समझ में आया? यहां पर आपको लॉजिक यूज करना होता है, लॉजिक का इस्तेमाल, है ना, ये लॉजिक का इस्तेमाल करोगे सही आंसर कर पाओगे। ये मैं आपको बताता हूं, ये रेगुलरली आपको करना है। मेरे को बोले जी सर हमें समझ में आ गया, एवरीवन और सबको समझ में आ गया, सबको मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं, अगर सबको समझ में आ गया तो आप जरा थम्स अप देकर अपना प्यार जरूर दे सकते हो इस वीडियो में, और वो लाइक बटन में प्रेस करके दे सकते हो दोस्तों। सभी दोस्तों जितने देख रहे हैं थम्स अप देकर मेरे को बताना जी सर समझ में आ गया। अपना टाइम भी हो चुका है, हम इससे ज्यादा नहीं पढ़ेंगे, हम डेली उतना ही पढ़ेंगे जितना हमसे हजम हो पाएगा। है, ज्यादा पढ़ लेंगे तो उल्टियां होने लगती है बच्चे का, तो सर इतना कैसे पढ़े, कोई बात नहीं, उतना उतना पढ़ेंगे, थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगे। मैं खुद नहीं पढ़ाता हूं बहुत बहुत ज्यादा, उतना उतना पढ़ते हैं, फिर गैप भी जरूर लेते हैं। दोस्तों तीन बजे Unacademy स्पेशल क्लास पर मिलने वाले हैं हम सब लोग, आप सभी लोग मिलेगा स्पेशल क्लास पर। कैसे मिलते हैं स्पेशल क्लास पर? आप Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करना, ऐप डाउनलोड करने के बाद मेरा नाम ढूंढना, मेरा नाम है Vishal Parihar. आप लोग जो नए हैं, जो नहीं जानते, सब लोग एक दोस्तों ऐसे करके नाम ढूंढना, मेरी प्रोफाइल मिलेगी, मुझे करना फॉलो। फॉलो करने के बाद आप वहां आना स्पेशल क्लास पर, आपको वो स्पेशल क्लास मिलेगी। डेली होती है दोस्तों स्पेशल क्लास तीन बजे, आप आओ, जुड़ो और अपने आप को इंप्रूव करो। फिलर कर रहे होंगे वहां पर हम, और उसका फायदा उठाओ। जब आप आओगे आपसे इनविटेशन कोड मांगा जाएगा कि भैया आपको इनवाइट किया गया है, कोड लाए हो?
है वो जो देते नहीं है कार्ड की, ये लो भाई साहब आना है आपको शादी में, तो कहते कार्ड लाए हो, तो हाँ कह देना कार्ड लाए हैं, और वहां पर कोड डाल देना ये AVP10, आपकी क्लास ओपन हो जाएगी। ठीक है, ये काम कर देना, बस आपका काम हो गया खत्म। इसके अलावा कोई दिक्कत समस्या होगी मेरे को जरूर बताना। शाम को मिलेंगे फिर हम 6 बजे, और डेली शाम 6 बजे जब हम मिलते हैं तो मिलते हैं हम गूगल न्यूज पर। गूगल न्यूज को डेली पढ़ना है, इतना अच्छे सीख जाओगे जहां दूसरे बच्चे सिर्फ बैठे होंगे, सिर्फ ये सोचते होंगे कि पढ़े कि ना पढ़े, पढ़े कि ना पढ़े, आप बहुत आगे आ गए होंगे, गारंटीड है ना। खत्म करते हैं दोस्तों, bye bye, take care, love you all, जय हिंद जय भारत। आज आप में से हर वो स्टूडेंट जिसने एनरोल किया हुआ है न्यू बैच के लिए, तो न्यू बैच के लिए आप लोग सब लोग मिलना है। आज क्लास है 12 बजे english की क्लास, सवा एक बजे maths की क्लास और 2:30 बजे reasoning में puneet sir की क्लास। तो इन क्लासेस के लिए मिलना, ये प्लस की क्लासेस हैं। और आप में से अगर आप किसी ने एडमिशन नहीं लिया है, लेना चाहते हो तो एडमिशन ले लेना, कोड आपके सामने यही है AVP10 है ना, 10% ऑफ मिल जाएगा। खत्म करते हैं दोस्तों, bye bye, take care, love you all, जय हिंद जय भारत, thank you.
Hello everyone, मेरा नाम राधा पानेरी है और मैं पहले यूट्यूब पे पढ़ती थी। सिक्स मंथ्स यूट्यूब पे पढ़ने के बाद मैंने प्लस सब्सक्रिप्शन लिया और तभी से मैं team avp से ही पढ़ती हूँ, स्टार्टिंग से ही। और मैंने उनकी सारी जो वो टिप्स देते थे, मेथड्स दे, देते थे, वो सब फॉलो किया। और उनके जो स्पेशल क्लास में वो टेस्ट लेते थे, वो टेस्ट मैं रेगुलरली देती थी। वो लोग every weekend full day test लेते थे और उससे मुझे काफ़ी हेल्प मिली। और वो उनकी स्ट्रेटजीज़ अपनाने के बाद मेरी स्पीड काफ़ी बढ़ी और मॉक टेस्ट भी रेगुलरली देती थी और इसीलिए मेरा sbi clerk में सिलेक्शन हुआ है। तो मैं team avp को thank you कहना चाहती हूँ क्योंकि आप लोग कंटिन्यूअसली हमें मोटिवेट करते थे और थ्रू आउट हमारे जर्नी में आपका सबसे बड़ा योगदान है। तो thank you team AVP।
ढेर सारी बधाई हो उन सभी कैंडिडेट्स को जिनका अभी सिलेक्शन हुआ है team avp की तरफ से। साथ में शुभकामनाएं भी हैं कि फ्यूचर में और ज्यादा आप लोग तरक्की करें, ग्रोथ करें, है ना। हमारा और आपका सफर यहां पर खत्म नहीं होता है। इसके अलावा एक और नया सफर शुरू हो जाता है अब आप लोगों के साथ। आप लोग जो भी अभी आज आपने टारगेट किया हुआ है कि बैंक में आपको जॉब लेना है, तो तैयारी कैसी होनी चाहिए, स्ट्रैटेजी कैसी होनी चाहिए, ये स्ट्रैटेजी सबकी अलग-अलग होती है। आपके एजुकेशनल बैकग्राउंड क्या है, आप हिंदी मीडियम से हैं, english मीडियम से हैं, स्टेट बोर्ड की किसी और मीडियम से हैं, तो आपको तैयारी कैसी करनी चाहिए। आप एक कॉलेज गोअर हैं, आपके पास जितना टाइम बचता है तो आप कैसी तैयारी करेंगे।
आप ऑफिस में काम करते हैं तो आपके पास कम टाइम है तो आपको कैसे तैयारी करनी चाहिए। आप एक होम मेकर हैं तो आपके लिए कम टाइम में कैसे तैयारी करनी चाहिए। You have many more responsibilities तो आपके पास कम टाइम है कैसे तैयारी करनी चाहिए। आप मेरे को बताइए, हम आपको गाइड करेंगे कि आपको कैसे स्टार्ट करना है, कितने कम टाइम पर कितना कितना कहां कहां कैसे कैसे समय देना है, एंड then फिर आप प्रोसीड करिए। आप अपने लक्ष्य को बिल्कुल पाएंगे जैसे इन लोगों ने यहां पर पाया। हर बार हजारों स्टूडेंट पढ़ते हैं, उन हजारों में कुछ सैकड़ों का सिलेक्शन होता है, उन सैकड़ों में ये नंबर अभी इनका था, अगला नंबर आपका होना चाहिए। बस इसी को अंदर में रखते हुए शुरुआत करिए। और आप जुड़ रहे हैं तो आज अभी ये पता करिए कि अभी जब आप इस वीडियो को देख रहे हैं करंट में हमारे कौन से बैच चल रहे हैं और उस बैच में ज्वाइन करिए अपनी सहूलियत के हिसाब से। मैं बता देता हूं बैच को कैसे ज्वाइन करते हैं, इसकी फी के हिसाब से everything. Just download the Unacademy learning app. आपने Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड किया, डाउनलोड करके आपको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आपको अपना गोल सेलेक्ट करना है। आपका गोल है बैंक एग्जाम, आपने यहां पर बैंक एग्जाम गोल सेलेक्ट किया। गोल सेलेक्ट करने के बाद गेट सब्सक्रिप्शन पर आना, आपकी फी दिख रही होगी वहां पर। बारह महीने की फीस सिक्स थाउजेंड रुपीज है। हो सकता है आप जब ये फी आप जब ये देख रहे हो वीडियो तब उसके बाद फी बढ़ जाए, बट फिलहाल अभी फी सिक्स थाउजेंड रुपीज है। आपने यहां पर टैप करना है और यहां लिखा हुआ है हैव अ रेफरल कोड। जो भी फी होगी उस वक्त भी या अभी भी जो फी है, आपको ये ए बी पी टेन इस कोड को लिखकर अप्लाई कर देना है। जैसे आप इस कोड को अप्लाई करेंगे वो फी आपकी टेन परसेंट ऑफ हो जाएगा, चौवन सौ रुपए आपका डिस्काउंट हो जाएगा। आपने यहां से कर देना है पेमेंट किसी भी मेथड से। Once you made the payment, payment हो गया, that means you got subscription, आपको सब्सक्रिप्शन मिल गया। Let's come to the page. फिर आपने सर्च बार पर सर्च करना है टीचर का नाम। आप एवीपी से पढ़ते हैं, एवीपी का नाम सर्च कीजिए। ए से सर्च करिए अरुण सिंह रावत, arun sir का नाम। पी से, वी से सर्च करिए Vishal Parihar, मेरा नाम। पी से सर्च करिए पुनीत कुमार शर्मा, puneet sir का नाम। आप नाम सर्च करेंगे, प्रोफाइल मिल जाती है टीचर की, उनको फॉलो करिए। फॉलो करके उनकी प्रोफाइल में आना, ये जो प्लस लिखा हुआ है ना, प्लस में आके चेक करो ऑन गोइंग कितने कोर्सेज चल रहे हैं, अपकमिंग कौन कौन से कोर्सेज हैं, कौन सा एग्जाम आने वाला है, उसके हिसाब से उनकी क्लास को ज्वाइन करिए। आप आइए क्लास में, आप बताइए in which situation you are right now, किस एग्जाम को आप टारगेट कर सकते हैं, क्या क्या अपॉर्चुनिटीज आपके पास में है, कैसे आपको प्रोसीड करना चाहिए। We are here to guide you. इतने सारे वर्षों से हम गाइड करते आ रहे हैं and we are successfully guiding people and they are successfully getting admitted in the bank exams, और उसके बाद उनका सिलेक्शन भी होता है। तो अच्छी बात है, आप भी सिलेक्शन लीजिए, आप भी आगे बढ़िए। We wish you all the best. और जितने बच्चे यहां देख रहे हैं सबका आगे भविष्य अच्छा हो, ये मैं ही शुभकामना करता हूं। तो ऑल द बेस्ट सभी के लिए। थैंक यू एवरीवन। जय हिंद, जय भारत।
गुड मॉर्निंग दोस्तों, सुबह के नौ बज चुके हैं। मेरा नाम है Vishal Parihar और हम लोग यहाँ पर जुड़ चुके हैं एक घंटे के गैप के बाद। सुबह सात बजे किया हम लोगों ने एडिटोरियल और अब एक घंटे का गैप जिसमें मैंने किया नाश्ता और आप लोगों ने भी नाश्ता कर लिया होगा, मैं ये उम्मीद करता हूं। और नौ बजे फिर से लग चलते हैं पढ़ाई करने के लिए। कहीं कोई भी रुकावट, कोई दिक्कत आएगी आप मेरे को जरूर बताना, उस दिक्कत को भी सॉल्व करने की मैं पूरी कोशिश करूंगा अगर मैं कर पाऊंगा तो। तो बताना जरूर अगर कोई दिक्कत आए तो। पढ़ाई के बीच में कोई दिक्कत आनी नहीं चाहिए किसी के। आप सब लोगों ने नाश्ता वास्ता कर लिया, आप लोग भी मेरे को बता दो कि जी सर कर लिया है। बाकी शुरुआत करेंगे। कल हमने बहुत शानदार तरीके से क्वेश्चन करे थे फिल इन दी ब्लैंक्स के, उन क्वेश्चन को अब हम आगे बढ़ाएंगे और उन्हीं क्वेश्चन में हर एक जगह जरूरत किस किस की क्या है वो वो देखेंगे। ठीक है, तो मैं आपको यहां पर टाइमर लगा देता हूं। टाइमर के हिसाब से हम लोग इसे पढ़ने वाले हैं। इस क्लास के साथ साथ दूसरी कौन सी क्लास आपको पढ़नी है वो भी मैं साथ के साथ बता देता हूं, वो भी बहुत जरूरी है। दूसरी क्लास दोस्तों आपके पढ़ने के लिए है Unacademy स्पेशल क्लास। आप जैसे यहां पढ़ रहे हैं, दूसरी क्लास दोस्तों आपको Unacademy स्पेशल पर पढ़नी है। ओहो, दिखा देता हूं मैं ब्लैंक स्लाइड पर। चलो, दूसरी दोस्तों Unacademy स्पेशल पर पढ़नी है तीन बजे। कल कितने लोगों ने वो क्लास देखी थी दोस्तों मुझे बता देना, जितने भी लोगों ने क्लास देखी थी, और जिन्होंने नहीं देख पाई थी वो दोस्तों जरूर जरूर देखना। कल बहुत ही शानदार तरीके से हमने वर्ड यूजेज पढ़े थे। आप लोगों को पता नहीं होगा वर्ड यूजेज क्या होते हैं और कैसे करके पूछा जाता है, तो इसका इस्तेमाल करने का तरीका सबसे अच्छा कुछ और है ही नहीं, आप उसे करो। तो ये क्वेश्चंस मैंने कल कराए थे वर्ड यूजेज के। आज भी मैं आपको दोस्तों करवाऊंगा क्वेश्चन, तीन बजे जुड़ना आप सब लोग Unacademy स्पेशल फ्री क्लास पर। इस क्लास को ज्वाइन कैसे करते हैं, मेरा नाम ढूंढना Vishal Parihar Unacademy पर, मैं मिल जाऊंगा और वहां पर क्लास को ज्वाइन कर लेना। जब आप ज्वाइन करोगे तो इनविटेशन कोड मांगेगा, ये है आपका इनविटेशन कोड AVP10, इस कोड को लिखोगे क्लास आपकी ऑन हो जाएगी। शानदार चीज मैंने आपको बताई दोस्तों, ये शानदार चीज दोस्तों याद रखना सभी लोग, है ना। जितना अच्छा सीख जाओगे, जितना ज्यादा सीख जाओगे, सब आपके बेनिफिट के लिए। आओ शुरुआत करते हैं दोस्तों। क्वेश्चन आपके लिए ये रहा आपके सामने, वर्ड बेस्ड क्वेश्चन है, वर्ड और उसके यूजेज पर बेस्ड है। मैं आपको टाइम दे रहा हूं तीस सेकंड में आपको इसे करना है और अगला जो तीस सेकंड होगा उसमें मैं आपको आंसर दूंगा। चलो बताएं दोस्तों, बताएं।
मुझे ये डाउट था कि कहीं ऐसा तो नहीं, वो डाउट मेरा बिल्कुल सही हो रहा है। अब आप कमेंट में देखो, दो ही ऑप्शन आ रहे हैं सबसे ज्यादा, एक ऑप्शन नंबर बी और एक ऑप्शन नंबर डी। अब यार देखो बी और डी दोनों क्या कह रहे हैं, बी है इमिनेंट और डी है कैटास्ट्रोफिक। पढ़ो मतलब क्या है, अवेलेबल का मतलब कोई चीज उपलब्ध है, इमिनेंट का मतलब कोई चीज होने को है। मैं लिख देता हूं उसके मतलब कोई चीज होने को है, यानी कि अबाउट टू हैपन, कोई चीज होने को है। फोर्थ कमिंग का मतलब भी कोई चीज फ्यूचर में होगी, कोई चीज फ्यूचर में होगी, विल हैपन, ऐसे करके याद रखो, फ्यूचर में कोई चीज होगी। कैटास्ट्रोफिक का मतलब है कोई भी चीज ऐसी है जो कि काफी ज्यादा तहस नहस करने वाली कोई काम है, कोई इवेंट है, यानी कि डैमेजिंग। डैमेजिंग समझ गए, कोई अर्थक्वेक आ गया है तो डैमेजिंग, <laughs> मिल गया क्लू सर। एमिनेंट का मतलब होता है कोई व्यक्ति, कोई चीज जिसके बारे में हर कोई जानता है, यानी कि फेमस। सबके मतलब हम लोगों ने लिख लिया, दिमाग में आप सबके लग गया, बताना क्या आंसर होगा मेरे को बताएंगे। हाँ, अपकमिंग लिख सकते हो, इसके लिए लिख सकते हो अपकमिंग, होता ना कि आने को है, ऐसे करके अपकमिंग। आप समझो, हमेशा हमें लॉजिक देखना होगा अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन। एकदम से अर्थक्वेक देखकर कैटास्ट्रोफिक लगा देना, this is not the good thing, ये तो समझदारी नहीं हुई। The earthquake warnings and the fragility of our houses. Earthquake warnings की भैया भूकंप आ सकता है, भूकंप आ सकता है, भूकंप आ सकता है, भूकंप आ सकता है। अर्थक्वेक वार्निंग्स, ये हुई अर्थक्वेक वार्निंग्स। साथ में फ्रेजिलिटी का मतलब होता है नाजुक है कोई चीज, कितनी ज्यादा वीक है, वीक, वीकनेस को बोलते हैं फ्रेजिलिटी, वीकनेस को बोलते हैं उसकी फ्रेजिलिटी, नाजुक। The fragility of our houses, हमारे हाउसेज जितने हैं, घर है कितने ज्यादा कमजोर है, इसकी जो फ्रेजिलिटी है मेक अ सर्टेन, वो हमें पक्का कर देते हैं दैट डिजास्टर इज डैश, कि जो डिजास्टर है वो होने को है, जो डिजास्टर है वो अबाउट टू हैपन है, जो डिजास्टर है वो इमिनेंट है, यानी डिजास्टर होने को है। डिजास्टर इज इमिनेंट, डिजास्टर होने को है। डिजास्टर फोर्थकमिंग, डिजास्टर अपकमिंग है कि डिजास्टर आने वाला है। हो सकता है एक दो महीने में आ जाए, हो सकता है दस महीने में आए, हो सकता है आधे घंटे में आए, ऐसा नहीं है। फोर्थकमिंग हम तब लगाते हैं जब हम कहते हैं कि कुछ पॉलिसीज हैं जो फोर्थकमिंग है, यानी कुछ दिनों में वो भी आगे इंट्रोड्यूस होंगी, तब आप फोर्थकमिंग लगते हैं। कोई शो है वो आपके आगे आने वाला है तो वो फोर्थकमिंग होता है। आपके एग्जाम का नोटिफिकेशन कोई आने वाला है तो वो फोर्थकमिंग होता है, ना कि ये कि डिजास्टर इज फोर्थकमिंग, डिजास्टर भी आएगा, तसल्ली रखो, नहीं ऐसा नहीं है ना, आपका फोर्थकमिंग गलत। कैटेस्ट्रोफिक, कैटेस्ट्रोफिक एडजेक्टिव जिसका खुद का मतलब है डिजास्ट्रस, डैमेजिंग और डिजास्ट्रस।
डैमेजिंग और डिजास्ट्रस, तो हम ऐसे कैसे लगा सकते हैं डिजास्टर इज डिजास्ट्रस? जो डिजास्टर है वो डिजास्ट्रस होता है, डिजास्टर तो होता है डिजास्टर्स। क्या ये लॉजिकली फिट हुआ दोस्तों? It is logically unfit. Logically दोस्तों ये वाला गलत हो गया, लॉजिक नहीं लग पाया ना, लॉजिकली दोस्तों ये आपका रॉन्ग हो गया। क्या ये बात समझ में आई दोस्तों? ये आपका लॉजिकली रॉन्ग हो गया। और एमिनेंट का मतलब तो फेमस होता है, कोई व्यक्ति जो बहुत ज्यादा फेमस है that is eminent, है ना। समझ में आया? बोले जी सर समझ गए, समझ में आया? बोले जी सर समझ गए। कमेंट रुक गए, हाँ चलो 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 समझ गए, हाँ चलो ये सब लोग देख रहे हैं, समझ में आ रहा है ना? वेरी गुड, शाबाश, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, शाबाश, बहुत बढ़िया। अब बढ़ते हैं दोस्तों हम आगे, ये वाला हमने पढ़ लिया पूरा, आगे बढ़ते हैं। SBI अप्रेंटिस के लिए सर कोई अलग से बैच? कोई अलग से बैच नहीं है SBI अप्रेंटिस के लिए। SBI अप्रेंटिस में sbi clerk, IBPS clerk level का ही पेपर आता है, क्लर्क लेवल का पेपर आता है। आप जो ये पढ़ रहे हो सफिशिएंट है, ये मैं कई बार बता चुका हूं ना दोस्तों, सिर्फ क्लर्क लेवल का ही आपको पढ़ना है। पहला क्वेश्चन सबको समझ में आ गया, अच्छे से समझ में आ गया, वेरी गुड। मूव करेंगे हम अगले क्वेश्चन की तरफ, अगला क्वेश्चन देखेंगे, ध्यान से शांति से आप देखना, सब समझ में आएगा। हर एक वर्ड के यूजेस को मैं आपको बताता जाऊंगा, तो आप ना उसको सीखते जाना बढ़िया तरीके से। ये हो गया। अगला देखो दोस्तों आपके सामने ये रहा क्वेश्चन, शानदार क्वेश्चन, छोटा सा question, come on try to do it. 30 seconds आपके लिए, बाकी 30 सेकेंड्स में आप आंसर करो। कर लिया दोस्तों? आंसर करना शुरू कर दो। ऑप्शन नंबर 4 आंसर आने लग गया, ठीक है। मैं आपके लिए काम करता हूं, टेलीग्राम का लिंक दे दे रहा हूं आपको। आप में से कोई भी जो नहीं है टेलीग्राम पर team avp के लिए आओ, team avp का ये टेलीग्राम का चैनल है दोस्तों, मैंने पिन कर दिया है, उस पर जुड़ जाना, इंफॉर्मेशन उसमें देते रहते हैं सारी की सारी, arun sir, Vishal sir, puneet sir, ठीक है।
और जैसे एक एक सेक्शन कंप्लीट होता जाता है वैसे पीडीएफ भी लगा देते हैं। मैंने अभी लगा दिया। ऑप्शन नंबर फोर यहां पर आंसर आ रहा है, तो शाबाशी आपके लिए, very good. Option number four यहां आंसर आया। पढ़ना शुरू करते हैं। The more I sketch my drawing, जितना ज्यादा मैं अपनी ड्राइंग को ऐसे ऐसे करके ऐसे ऐसे करके स्केच करता हूं और ऐसे कुछ करके झोपड़ी बनाता हूं, उतना ज्यादा क्या होता है, the more my pencil begin to dash, उतना ज्यादा मेरी पेंसिल डैश होने लगी। तो उतना ज्यादा क्या होगी, पेंसिल घिस जाएगी। उतना ज्यादा, उतना ज्यादा क्या होगी दोस्तों, पेंसिल घिस जाएगी। हमारे सामने वर्ड दिए हुए सारे वर्ड देखो, ऑप्शन नंबर फोर लगाए यहां पर दोस्तों ने, सभी लोगों ने ऑप्शन नंबर फोर लगाए, ये बहुत अच्छी बात है। ऑप्शन नंबर फोर ही लगा रखा है ना सब लोगों ने, वेरी गुड। और इस ऑप्शन नंबर फोर के लिए मैं शाबाशी देना चाहूंगा सभी को, है ना, क्योंकि ये करेक्ट है। इसका मतलब है स्लेंडर, स्लेंडर का मतलब हो जाता है स्लिम, पतला, पतला होता जाना। तो पेंसिल से जब आप किसी को बहुत ज्यादा ऐसे करके लिखते हो तो पेंसिल पतली होती जाती है, है ना। पेंसिल जैसे ये ये पेंसिल है, ऐसे करके इतनी मोटी पेंसिल होती है, ज्यादा उसे लिखोगे तो पतली होती जाती है पेंसिल, है पेंसिल पतली होती जाती है, पेंसिल स्लेंडर होती जाती है, पतली होती जाती है पेंसिल, है। अच्छा, या पेंसिल घिस जाती है ऊपर से, उसकी नुक घिस जाती है, टूट जाती है, शार्पनर से लेके कर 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 फिर निकालते हो उसे हम, तो स्लेंडर थोड़ी होगा, ये तो गड़बड़ हो गया, ये तो भैया अपना गड़बड़ हो गया। गड़बड़ हुआ कि नहीं हुआ मुझे बोले, ये तो गड़बड़ हो गया, बर्बाद कर दिए भैया, ये तो गड़बड़ हो गया, बर्बाद कर दिए। जनरेट, पेंसिल जनरेट हो जाएगी नहीं, जितना ज्यादा ड्राइंग बनाएंगे उतनी ज्यादा पेंसिल हमारे पास आ जाएंगी। ये पेंसिल है कि शकला का बूम बूम, तो और पेंसिल आ गई, हट गई, हटाओ। ये स्टीयर, जितना ज्यादा पेंसिल यूज करेंगे उतना ज्यादा स्टीयर होगी। स्टीयर होता है डायरेक्शन देना, गाड़ी की स्टीयरिंग होती है, गाड़ी की स्टीयरिंग होती है, बूम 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 करते हैं, वो स्टीयरिंग ही तो होती है। स्टीयर करना मतलब डायरेक्शन देना, आप डायरेक्शन देते हो गाड़ी को, ऐसे स्टीयर कर रहे हो, घुमा रहे हो, है ना, तो स्टीयर करना डायरेक्शन देना हो गया, यानी स्टीयर गलत हो गया। कैंसिल, पेंसिल कैंसिल होती चली जाती है, है कोई चेक तो है नहीं कि जो कैंसिल हो जाए या कोई और लॉ नहीं कैंसिल हो जाए। टेपर हो जाएगा, टेपर का मतलब है धीरे धीरे कम होते जाना, डिमिनिश होते जाना, घटते जाना, वो डिमिनिश होती जाती है, घटती जाती है, यानी कि वो घिसती जाती है, वो आपका टेपर बनेगा ऑप्शन नंबर टू। ये है दोस्तों रीडिंग ना करने का नतीजा। पता तो आपको होंगे, ये वर्ड नहीं भी पता हो सकते तो उसके लिए कुछ नहीं, आपने नया सीखा, बट जिसको पता है यूजेस नहीं पता तो फिर गड़बड़ हो गई। हमें यूजेस बहुत अच्छे से दिमाग में रखने होते हैं ताकि वो हम गड़बड़ बिल्कुल भी ना करें। Uses are very very important. Use कर लिया दोस्तों तो सब बढ़िया है, है ना, वरना गड़बड़ हो जाएगी। सीख गए? मुझे बोले जी सर सीख गए हैं, एब्सोल्युटली, अब नहीं कंफ्यूजन होगा कभी भी।
है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। अच्छा लगा दोस्तों, लाइक बटन पे प्रेस करके आप अपना बढ़िया प्यार जरूर दे सकते हो वीडियो को कि जी सर समझ आ रहा है, आप जो समझा रहे हैं हम समझने की कोशिश कर रहे हैं, हमें समझ आ रहा है। मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको बढ़िया से समझाता रहूं और आपको समझ में आता रहे, है ना। तो लाइक बटन पे प्रेस करके दोस्तों आप लोग जरूर जरूर बताना, ठीक है। और सबको शकला का बूम बूम की पेंसिल मिलेगी, चिंता मत करो। अगला क्वेश्चन आएगा आपके सामने फिर से एक बार कंजंक्शन वाला, ये बताना है। थम्स अप आप सभी लोग दे दो, कम से कम एक हजार थम्स अप हो तो मजा आए। और चलो बताएं यहां पर क्या आंसर आएगा दोस्तों। ध्यान से करना, गलती नहीं होगी, अगर ध्यान से करोगे तो बिल्कुल गलती नहीं होगी। आंसर आना शुरू हो गया, ऑप्शन नंबर वन आ रहा है। अब मैं आपको इस क्वेश्चन का लॉजिक बताता हूं, you will find it very very clearly कि हाँ सर इसका लॉजिक यही बन सकता है, कुछ और नहीं। उसको लॉजिक बताने के लिए मैं आपको कुछ क्वेश्चंस भी समझाता हूं, बड़े ध्यान से सुनो। देखो दोस्तों, आप लोग पेयर वाले को, पेयर वाले कंजंक्शन तो सब लोग जानते हैं ना, पेयर वाले कंजंक्शन इनकी बात कर रहा हूं कि नीदर होता है तो नॉर लिखते हैं, है ना, ईदर होता है तो और लिखते हैं। ये तो पेयर में आते हैं, हम देखकर पहचान लेते हैं, एक तरफ नीदर है, दूसरा आपका कनेक्शन बनेगा नॉर से। बट समटाइम्स क्या होता है दोस्तों, ये पेयर ना देकर इस तरीके का दिया जाता है कि एक जो सेंटेंस है, जो सेंटेंस पहले वाला सेंटेंस है, यहां लिखते हैं दोस्तों, जो हमारा सेंटेंस नंबर वन है उससे हम लिखते हैं दोस्तों नेगेटिव में, कोई नेगेटिव एडवर्ब होता है, कोई नेगेटिव एडवर्ब। अब आपको एडवर्ब याद हो चाहे ना याद हो, इतना तो जरूर याद रहेगा नेगेटिव हो। जैसे नीदर भी नेगेटिव है तो नेगेटिव एडवर्ब को इधर हो, ऐसे इधर है इधर के लिए वो पॉजिटिव हो, नीदर के लिए नेगेटिव, इधर के लिए पॉजिटिव, यानी कि अफर्मेटिव। अब नेगेटिव कैसे होगा? अफर्मेटिव तो सिंपल है, नेगेटिव मतलब do not, does not, did not, ऐसा करके कुछ दिया होगा तो वो नेगेटिव हो गया। तो इसके बाद जो दूसरा सेंटेंस बनता है ना, बहुत ध्यान से सुनो दोस्तों, इसके बाद जब दूसरा सेंटेंस बनता है तो दूसरे सेंटेंस की फॉर्मेशन दोस्तों ये होती है कि पहले लिखते हैं हम वहां पर नॉर या फिर लिखते हैं वहां पर नीदर, यानी इन दोनों में से कुछ भी एक लिख लेंगे। क्यों? क्योंकि नीदर नॉर यहां तो होगा नहीं, नीदर नॉर यहां होगा, तो या तो नॉर लिखा हो या नीदर लिखा हो। उसके बाद होती है कोई हेल्पिंग वर्ब, फिर होता है कोई सब्जेक्ट, फिर होती है वहां पर मेन वर्ब। अब इस कॉन्सेप्ट को देखकर बहुत से लोगों के दिमाग में क्लियर नहीं हो रखा होगा कि यार ये क्या हो रखा है। अब मैं बताता हूं ये क्या हो रखा है। एक, एक, एक सेंटेंस लिखता हूं यहां पर तो आपको दोस्तों समझ में आ जाएगा। इसी के नीचे सेंटेंस लिखता हूं, बड़े ध्यान से देखो। येट नहीं आएगा, येट मत लिखो, बहुत ध्यान से देखो, है ना, ठीक है। ऐसे करके बड़े ध्यान से देखो, हमने क्या लिखा है ऐसे करके, आ, इधर से लिखते हैं, बहुत सिंपल सेंटेंस लिखते हैं। He did not talk to me, he ने मुझसे बात नहीं की, पहला सेंटेंस आ गया। ही ने मुझसे बात नहीं की, पहला सेंटेंस आ गया। Did not लगाए, नेगेटिव आ गया, नया सेंटेंस आएगा। He did not talk to me comma nor his brother, ना ही उसके भाई ने, पूरा लिखता, अरे nor did his brother inform me, ना ही उसके भाई ने मुझे इन्फॉर्म किया। दो अपने सेंटेंस लिखे, एक तरफ ही ने मुझसे बात नहीं की, ना ही उसके भाई ने मेरे को इन्फॉर्म किया। तो हम जब ऐसे कहते हैं ही ने ये नहीं किया, ना ही ये हुआ, ऐसा नहीं हुआ, ना ही ये हुआ, तो ना ही तो आपने एंड में लगाया ना, शुरू में तो लगाया नहीं। जहां शुरू में लगता है वो नीदर नॉर लगता है, ना तो ये हुआ ना तो ये हुआ, ना तो वो हुआ ना तो ये हुआ। और जब ऐसा नहीं होता, एक तरफ नेगेटिव होता है बट नीदर नॉर नहीं लिखा होता, उधर सिंपल नेगेटिव होता, तो दूसरी तरफ या तो नॉर लगा हो तो भी करेक्ट होता है, या फिर दोस्तों वहां पर नीदर लिखा हो तो भी करेक्ट होता है। दोनों में से दोस्तों कुछ भी लिखा होता एब्सोल्युटली करेक्ट होगा। इसको नोट कर लें आप सभी लोग दोस्तों, इसको नोट कर लें एवरीवन, जितने बच्चे देख रहे हैं। क्वेश्चन की तरफ आओ, क्वेश्चन पे दिमाग लगाना है कि क्या है। She was aware of the fact, she को ये बात पता थी that she was not responsible for her parents state of mind, कि पेरेंट्स की स्टेट ऑफ माइंड के लिए वो रेस्पॉन्सिबल नहीं है। वाज not से पता चल गया दोस्तों कि ये हमारा नेगेटिव में है। वाज not से पता चल गया दोस्तों ये हमारा नेगेटिव में है। She was not responsible for her parents state of mind. Same as यहां बनेगा तो या तो नीदर आता या नॉर आता, आपने ऑप्शन में देखा नॉर दिया हुआ है इसलिए बन जाएगा यहां पर नॉर। ये रहा आपका वॉज जो कि हो गया हेल्पिंग वर्ब, ये रहा आपका शी जो कि दिया हुआ है सब्जेक्ट, ये रहा, उसके बाद फिर आपका वर्ब है नहीं, मतलब उसके बाद ये बन गया।
बोलो सेम सिचुएशन बनी, सबको समझ आया कि नहीं समझ में आया मेरे को बताएं। जी सर समझ में आ गया, क्योंकि this is not the logic जो आप नीदर नॉर के साथ यूज करते हैं। ये सिंपल लॉजिक है, एक तरफ नेगेटिव है दूसरी तरफ स्टार्ट होगा या तो नॉर होगा या नीदर होगा। सिचुएशन होती है पहले हेल्पिंग वर्ब फिर सब्जेक्ट फिर मेन वर्ब। सबको समझ में आया लॉजिक, है ना? हम लोग हमेशा ये कोशिश समझेंगे, कोशिश करेंगे आपका इस तरीके से दिमाग में रहे क्लियर। और दोस्तों अगर यह नॉर नहीं होता, नीदर लिखा होता ना, तो नीदर भी करेक्ट होता, नीदर लिखा होता तो नीदर भी करेक्ट होता। अब ये ग्रामर बेस्ड है, चीजें क्या होती है, आप ऐसी चीजें समझते हैं पढ़ते हैं, बट क्या होता है जब बहुत सारे रूल्स एक साथ पढ़ रहे होते हो दिमाग ना बड़ा चकरा जाता है, इसको नोट कर लेना। शानदार था, बढ़िया सीखा। इसके बाद हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। बढ़िया सीख गए, चलो बहुत बढ़िया। अब इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। तो बाकी तो आप डाउट ही नहीं है, येट इधर और बाकी किसी में तो डाउट ही नहीं रह गया, बाकी को आ भी नहीं पाएंगे। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। ये हो गया अपना, ये भी हम लोगों ने सीख लिया था। Here it is question number ten, word based है, फेंस, स्क्रैच, स्क्रैप और क्रैक। बताएं दोस्तों, टाइम फॉर यू, बताएं सभी लोग। चलो भैया एक मिनट हो गया, आप लोग आंसर करो। हमारी टीम से एक कौन लिख रहा है bankers way से? भैया लिखना बंद करो कि तुम लोग टेंशन मत लेना, Vishal sir इधर नीदर नॉर व्हाट्सअप बता देंगे। हमारी टीम से जो भी व्यक्ति है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, मैंने इन लोगों को बता दिया है, ये लोग और देख लेंगे, ध्यान देने समझ में आएगा। तो आप सर परेशान मत होइए, मत लिखिए, मैंने इनको समझा दिया है, ठीक है। आओ दोस्तों, जो भी हैं हमारी टीम से, जो भी व्यक्ति हैं, आप अब मत लिखिए आप। चलिए अब हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन का, इसमें आंसर क्या होगा। The committee decided, option number one यहां पर लग रहा है। हाँ यार रवि क्या ना पता है मुझे, आप लोगों से ज्यादा वहां पर आ रखे, तो मैंने कहा देखो भैया कौन है, पूछ तो लूं। <laughs> The committee decided to dash the plan all together. Committee ने डिसाइड किया कि वो प्लान को ऑल टुगेदर का मतलब होता है कंप्लीटली, पूरी तरीके से कुछ डैश करेंगे कंप्लीटली, ठीक है, ये होता है कंप्लीटली, ठीक है, पूरी तरीके से कमिटी ने डिसाइड किया कि वो प्लान को डैश करेंगे एंड स्टार्ट ऑल ओवर, और फिर से वो कुछ पूरे को शुरू कर देंगे, ठीक है। तो क्या करेंगे, डिसाइड किया प्लान को फेंस करेंगे, फेंस करेंगे। आपने वैसे एक लॉजिक समझो, जब हमने कहा कि पूरी तरीके से प्लान को डैश करेंगे, स्टार्ट ऑल ओवर, फिर से शुरू करेंगे, स्टार्ट ऑल ओवर का मतलब है पूरा का पूरा फिर से शुरू करेंगे। तो फिर से शुरू करने, करने का मतलब है पहले जो प्लान होगा उसे हटा दिया होगा, उसे खत्म कर दिया होगा, तभी तो हम कह रहे हैं फिर से सब कुछ करेंगे। जो भी कोई प्लान था उसे कुछ हटा दे रहे हैं, खत्म कर दे रहे हैं, कुछ ऐसा मतलब आ रहा है, कुछ ऐसा सेंस आ रहा है, है ना, तभी तो हम लोग करेंगे कि हाँ भैया कुछ ऐसा करके सेंस आ रखा है, इसके हिसाब से क्या करेंगे हम, जो कंप्लीटली लिखा हुआ है कंप्लीटली हमने समझ लिया, इसके हिसाब से बन गया, है ना। लगता कुछ गड़बड़ हो गई, किसी ने हैक वैक कर लिया है क्या इस तरीके से? हमारी टीम का तो कोई व्यक्ति है नहीं, और किस तरीके से लिख रहा है कोई। रुक जाओ जरा, मैं जरा इन्फॉर्म करूं, एक सेकंड जरा रुको बेटा। जिसने भी किया है ना, ध्यान रखना, तुम लोग पकड़ लिए जाओगे। किसके पास एक्सेस चला गया? चलो टेंशन ना लो, ठीक है।
देख रहे हो puneet sir, अभी अभी मैंने पूछ लिया, puneet sir कह रहे मैं हूं, मैं, देख रहे हो पुनीत, सुन लिया मैंने puneet sir का, देखो फोन भी आ गया। हेलो puneet sir, आप, आपको मैं पहले लाइव पे ले रहा हूं puneet sir, लो आप लाइव हो। puneet sir आप मौज ले रहे हो सुबह सुबह, मुझे लगा किसी ने हैक कर लिया, कौन लिख रहा है भैया ऐसे।
गुड मॉर्निंग vishal sir और गुड मॉर्निंग सारे बच्चों को।
सब सुन रहे हैं सर आपकी बात को अभी।
अरे हाँ vishal sir मैं कह रहा था, मैंने कहा यार ये बच्चे तुम्हें इतने परेशान कर रहे हैं।
हाँ बताइए।
<laughs> ये बताओ आपको और कौन परेशान करेगा मेरे अलावा? हैं?
मुझे ये लगा दोस्तों कि अभी bankers way का किसके पास अभी ऐसे पहुंच गया और कौन ऐसे लिख सकता है। मैंने कहा इतनी हिम्मत किसमें आ गई, इतनी हिम्मत हमारे puneet sir ही लिख सकते हैं, arun sir ही लिख सकते हैं। तो मेरा दिमाग ही नहीं गया कि puneet sir arun sir भी लिख सकते हैं। सर आप जाग गए, सर आप आए, आपने तो आपको आवाज सुन के सर बच्चे खुश हो गए बहुत कि अरे वाह सर puneet sir आ गए, और puneet sir ने vishal sir को मौज ले ली।
vishal sir देखो ये बात तो है, बच्चे पहचान लेते हैं हम लोगों को। पहले ही उन्होंने कह दिया था कि सर puneet sir लग रहे हैं मुझे, तो puneet sir है। <laughs> आपने ध्यान नहीं दिया। चलिए आप कंटिन्यू करिए, बड़ा मजा आ रहा था वैसे पढ़ने में, मुझे आ तो कम कम ही रहा था समझ में, लेकिन आप जैसे बता रहे हैं ना वैसे बड़ा मजा आ रहा है। <laughs> तो मुझे लग रहा है बच्चों को भी बहुत मजा आ रहा है। देखो vishal sir देखो ये सौ डेढ़ सौ बच्चे तो मेरी वजह से बढ़ गए हैं, ये मेरे वाले।
मैं देख ले रहा हूँ सर, मैं आप मैं कमेंट यहाँ पे खोल ही रख रहा हूँ, बच्चे वो बड़े मजे आ रहे हैं, मैं देख रहा हूँ।
<laughs>
puneet sir आप आ गए यहाँ पर, चलिए ठीक है, thank you puneet sir, आप आ गए, आप ध्यान रख रहे हैं कमेंट में।
चलिए Vishal sir, okay okay Vishal sir, okay okay bye.
puneet sir ने कह दिया था सब बता देंगे सर, नौर बता देंगे, ये बता देंगे, तो मैंने कहा चलो ठीक है, काहे कह दिया होगा हमारी उम्र। फिर उन्होंने कहा अरे गुस्सा मत हो, बता देंगे।
चलिए अरे इसी बहाने vishal sir देखो टाइम तो हम लोग को आपस में मिलता नहीं, लाइव में ही बात कर ले और क्या करें। <laughs> चलिए Vishal sir, okay bye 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 bye.
चलिए ठीक है सर, ठीक है, thank you very much sir, okay sir, bye. आज तो क्लास अलग ही हो गई है। <laughs> चलो ठीक है भैया दोस्तों, हमारे puneet sir भी आए बीच में, है ना, puneet sir भी पढ़ रहे हैं, पता चल गया puneet sir को भी क्या चलो भैया सब पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे। मुझे सच में लगा यार किसके पास पहुंच गया आइडिया, ऐसे कैसे किसी ने लिखा है ना। चलो ठीक है, क्या लिखा हुआ है, the committee decided to dash, committee ने कुछ डैश करने की कही, तो मतलब प्लान को खत्म करने की बात कही होगी। तो ये जो फेंस है, फेंस का मतलब तो होता है कि आ, एक तरीके से प्रोटेक्शन देना ना, जैसे नहीं होता कि खेतों में चारों तरफ वो कटीले तार लगा देते हैं जिससे कि वो खेतों की फेंसिंग हो जाती है, अब कोई बाहर का कोई जानवर वगैरह है कि अंदर खेतों में ना आए, उनके खेतों को फसल को खराब ना करे, तो फेंस वहां लगता है, तो उसका इस्तेमाल नहीं हुआ।
अगला दिया स्क्रैच, स्क्रैच कूपन तो खूब देखा होगा, लिखा होता है better luck for next time, है ना। तो स्क्रैच का मतलब कुछ घिसना और देखना होता है, वो स्क्रैच होता है। बाकी हालांकि एक स्क्रैच नाउन की तरह भी यूज होता है जिसका मतलब होता है जीरो, जिसका मतलब है जीरो। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने क्या किया, चलो हमें स्टडी करनी है और स्टडी करनी है एकदम जीरो से, तो आप कहते हैं we will start from scratch, हम एकदम बिल्कुल शुरू से शुरू करेंगे, बट वो शुरू करने के सेंस में आएगा, इसलिए स्क्रैच नहीं आएगा। हम यहां खत्म करने की बात कर रहे हैं, इसलिए स्क्रैच नहीं आएगा। अगला दिया स्क्रैप, ये जरूर हो जाएगा। स्क्रैप का मतलब होता है खत्म कर देना, स्क्रैप का मतलब हो जाता है खत्म कर देना। और अगला दिया हुआ क्रैक, क्रैक का मतलब क्या हो जाता है, किसी को तोड़ फोड़ देना, वो होता है क्रैक करना, ठीक है। तो थर्ड हो जाएगा इसे स्क्रैप, और स्क्रैप हो जाएगा option number three and that is the right answer. समझ में आ गया ना, उसे स्क्रैप करेंगे तो उसके बाद आगे बढ़ जाएंगे। चलो भैया सबने आज मौज ले ली है, सबके मजे आ गए आज। चलो ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन सबको समझ में आया, मेरे को बता दें। आज कमेंट में सब हंसे जा रहे हैं, सबको मजे आ रहे हैं कि आप तो vishal sir को पकड़ लिया, मजा आएगा। अब देखो शांत है, एक आध दो कोई ना कोई इस पे वीडियो भी बना देगा, और वीडियो के टाइटल भी लिख देते हैं कि देखो कैसे puneet sir ने लाइव क्लास में vishal sir से लिए मजे हैं। <laughs> अगला क्वेश्चन देखो दोस्तों, ये क्वेश्चन आपके लिए है, आ, फिर से इस पे दिमाग लगाना है और आपको आंसर करने की कोशिश करनी है कौन से वर्ड में क्या आएगा, ठीक है। चलो बताओ, बताएं सब लोग। ओके, आपके आंसर आना शुरू हो गए। ऑप्शन नंबर थ्री काफी लोगों का यहां पर आया है। वैसे मैं आपको बता दूं दोस्तों, ऑप्शन नंबर तीन या फिर बाकी कुछ भी लगाओगे यहां ग्रामर एक आपकी काम करेगी। सुनो जरा कैसे। It was the kind dash, ये एक प्रकार का कुछ डैश है, it was the kind of करके बनेगा, kind of moment, kind of time, situation, instance या फिर instant. It was the kind of dash that many dash expected, कि many dash expected to prove too much, कि काफी कुछ प्रूव करना है, ये एक्सपेक्टेड है, है ना। तो जैसे हमने देखा it was the kind of, इसमें से कुछ भी बन सकता है, ये कभी नहीं बनेगा। It was the kind of instant, इंस्टेंट क्या होता है कि ये आपके सामने इंस्टेंट के बारे में बताता है, तो इंस्टेंट तो ये हो गया आ, जब आप एग्जाम्पल के तौर पे बताते हैं, it was the kind of instant का मतलब एग्जाम्पल, तो एग्जाम्पल का सेंस तो नहीं बन रहा। It was the kind of instance नहीं बनेगा, जब एग्जाम्पल का सेंस नहीं बनेगा, एक एडजेक्टिव है आपका और एक आपका नाउन है। It was the kind of situation, time और मूवमेंट है, मोमेंट है दैट मैनी मस्ट एक्सपेक्टेड, तो मस्ट के साथ थर्ड फॉर्म नहीं आती, गड़बड़ हो गई। Many shall have expected, many shall have expected इसलिए नहीं आएगा क्योंकि यहां पर वॉज है, पास्ट दिया है, तो पास्ट में दोस्तों ये फ्यूचर नहीं बन पाएगा, उधर पास्ट दिया है ये फ्यूचर नहीं बन पाएगा। मैनी वुड हैव एक्सपेक्टेड जरूर हो जाएगा क्योंकि वो पास्ट भी दिया है, वुड हैव के साथ थर्ड फॉर्म लगती है हैव के साथ, ये हमें पता चल गया। मैनी के बाद ये हैव है आपका, ये भी नहीं बन पाएगा यहां से, विल हैव है आपका, ये भी नहीं बन पाएगा क्योंकि उधर की वजह से नहीं बन पाएगा, बाकी हैव इसलिए नहीं बनेगा क्योंकि वो आपका पास्ट है, ये विल हैव नहीं होगा क्योंकि वो आपका पास्ट है, क्योंकि ये फ्यूचर है। आपके पास ऑप्शन ही सिर्फ एक बनता है तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। और ये आपका ग्रामर बेस्ड आ गया था और आपने ग्रामर बेस्ड दोस्तों इसको कर लिया। बोलो समझ में आ गया सबको? क्योंकि देखो दो तरीके के फिलर होते हैं, मैंने आपको बताया, ग्रामर बेस्ड हो जाता है और दूसरा आपका वर्ड बेस्ड आता है। ये हमारा ग्रामर बेस्ड था, हम लोगों ने इसे कंप्लीट कर लिया। चलो आगे बढ़ चलते हैं दोस्तों अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देख ले रहे हैं अपना क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। सबको समझ आ रहा है ना? मुझे बोलना जी सर समझ आ रहा है बढ़िया तरीके से, फर्स्ट क्लास, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो क्वेश्चन फॉर यू, बताएं आंसर्स का। चलो भैया टाइम्स अप होने वाला है, खत्म करते हैं यहां पर क्योंकि आपका आंसर आने लग गया। Option number one and option number two आ रहा है, दोनों को पढ़ते हैं दोस्तों। वन एंड टू दोनों में क्या कंफ्यूजन है, कुछ लोग फोर पे भी बोल रहे हैं। Both the teams, both the teams were unable to dash, दोनों ही टीम डैश करने के लिए अनेबल थी टू राइवल डिफेंस। अब आपने कहा जो राइवल डिफेंस थी उसको डैश करने के लिए अनेबल थी as ball was dash to midfield. अब ये तो यार जो लोग आ, ज्यादा स्पोर्ट्स में ध्यान देते हैं उनको लिए तो आसान हो जाएगा, मतलब उनके लिए सोचना ही नहीं है, बट जो लोग नहीं ध्यान देते उनके लिए बेचारों के लिए बड़ी दिक्कत है। तो थोड़ा जिनको नहीं ध्यान देते ना उनकी मैं ट्रिक बताता हूं। क्या लिखा है, वॉज वो कुछ डैश था, थर्ड फॉर्म लगी है, थर्ड फॉर्म वाला लगेगा। वॉज डिफाइंड टू मिडफील्ड, जो बॉल थी वो डिफाइन थी, बॉल को डिफाइन तो किया नहीं जा रहा, हट गया, कोई बॉल डिफाइन का सेंस नहीं आ रहा। बॉल को कंफर्म किया गया, कंफर्म का मतलब कंफर्मेशन बॉल को दिया जाता है क्या, ऐसा करके, ऐसा कुछ नहीं हो रखा है। बॉल को लॉन्च किया गया, ऐसा कुछ नहीं। बॉल को हेल्ड किया गया, हेल्ड होल्ड होता है, मतलब होल्ड की थर्ड फॉर्म हेल्ड, कि as the ball was held to midfield, midfield में वो बॉल को हेल्ड कर दिया गया। एक्चुअली लिखा हुआ स्मैश, राइवल डिफेंस को आप स्मैश नहीं करते, स्मैश का मतलब होता है तोड़ देना, ये ब्रेक दिया, ब्रेक का मतलब ये तोड़ देना होता है, बट आपको स्पोर्ट्स के सेंस में रखना होता है। जब राइवल डिफेंस को आपको ब्रेक करना होता है कि वहां से जाके बॉल आगे पहुंच जाए, उसके उस एरिया को ब्रेक करके भी आप आगे पहुंचते हैं। तो कुछ टर्म है जो कि आपको याद करने पड़ेंगे। जैसे कि हमेशा मैं एग्जांपल देता हूं कि प्रमोशन की बात होती है जब कभी भी कोर्ट ऑफ लॉ में, तो वहां पर हमेशा हम एलिवेशन वर्ड को यूज करते हैं, प्रमोशन को यूज नहीं करते, मतलब तो दोनों का सेम है। ये होता है वर्ड यूजेज की किस वर्ड को आप कहां यूज करते हैं, जिस वजह से दोस्तों यहां पर आ जाएगा टू ब्रेक और कंफाइन। कंफाइन का मतलब वो लिमिटेड है, as the ball was confined to midfield, क्यों वो मिडफील्ड में ही रह गई, कहते हैं कि बॉल जो है मिडफील्ड में रह गई, वो वहीं पर रह गई, वो वहीं पर ही कंफाइन हो गई, वहीं पर लिमिटेड रह गई, तो वो कंफाइन आपको दोस्तों इस वजह से लगेगा। Option number two is the answer. समझ में आई ये बात दोस्तों? और आपको यहां से एक चीज भी क्लियर हो रखी होगी यार, रीडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, reading is very very important. और रीडिंग से आपको एक चीज और समझ में आई होगी, डेली आपको गूगल न्यूज जो लोग नहीं पढ़ते दोस्तों, गूगल न्यूज डेली पढ़ा करो, ये आपका बहुत हेल्प करेगा। कल बहुत सारे बच्चों ने पढ़ा था, डेली शाम सात बजे हम गूगल न्यूज करते हैं। कल गूगल न्यूज का सेशन देखा था आप लोगों ने, मुझे बताइए, और कैसा था सेशन ये बताइए। कल जो हम गूगल न्यूज में पढ़ रहे थे, दूसरे दिन एडिटोरियल में उससे रिलेटेड जैसे आज आया था, वो भी कितना शानदार था। बहुत जरूरी है डेली पढ़ना। आज हम लोगों का थोड़ा टाइम ज्यादा खिंच गया सेशन में, ज्यादा वैसे टाइम खींचने नहीं दूंगा। एक क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क में दे दे रहा हूं, तो question is for you, this is the question. इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट में करेंगे, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स पे करेंगे एवरीवन कि क्या इसका आंसर होगा, ठीक है। और जैसा कि मैंने आपसे वादा किया था कि हम एक शेड्यूल को फॉलो करेंगे और शेड्यूल से पढ़ेंगे, इस क्वेश्चन का आंसर हम करेंगे कल जो सेशन होगा, लेकिन कल हम फिलर नहीं, कल हम फिर एरर कर रहे होंगे। हमने एरर के दो पार्ट करने, कल कल वाला पार्ट करेंगे परसों, और उसके बाद हम करेंगे रीअरेंजमेंट, है ना। तो जैसा शेड्यूल मैंने बोला था लास्ट वीक ऑफ जनवरी का शेड्यूल क्या होना चाहिए वो आप फॉलो करो, उस शेड्यूल के हिसाब से हम पढ़ेंगे। अब मैं आपको एक चीज और बताऊं, आप में से सभी लोग english को और इंप्रूव करना चाहते हो, टाइम निकालो अपना आराम से। शाम को तीन बजे क्लास होती है, थ्री पीएम पर डेली Unacademy पर फ्री क्लासेस है, ये फ्री क्लासेस है Unacademy पर, ठीक है। इन फ्री क्लासेस को लो, ये स्पेशल क्लासेस होती हैं। मेरा नाम सर्च करना Unacademy पर Vishal Parihar, मैं आपको मिल जाऊंगा।
वहां पर आपको इनविटेशन कोड पूछेगा, ये आपका इनविटेशन कोड है, इस कोड को लगाकर क्लास आप देख सकते हो। आज तीन बजे वहां मिलते हैं, वर्ड के यूजेस के और क्वेश्चन कर रहे होंगे, वो आपके लिए शानदार क्वेश्चन, उसका डिस्कशन करेंगे। बाकी दोस्तों हम खत्म करेंगे, इसका आंसर यहां मत देना, इसका आंसर आप देंगे कमेंट बॉक्स पे। आज का सेशन अगर आपको अच्छा लगा है सभी को अपना प्यार जरूर देना, थम्स अप देकर। आप अपना थम्स अप देते हैं, मुझे लगता है कि हाँ मैंने जो पढ़ाया वो सक्सेसफुल हुआ, तो थम्स अप देकर आप अपना प्यार जरूर जरूर दे देना। बाकी दोस्तों Unacademy पर प्लस पर अगर आप पढ़ना चाहते हो तो बेसिक से एक बैच शुरू हुआ है, बेसिक से बैच शुरू हुआ है, ये कल से शुरू हुआ था 26 जनवरी से हम लोगों ने आपको बोला था बैच शुरू हो रखा है, तो जिसने भी टारगेट किया है बिल्कुल ज्वाइन कर लीजिए। बाकी जिन्होंने ज्वाइन किया है, एक क्लास दोस्तों इसकी हो गई है, मैंने बताया कैसे करके करके स्ट्रेटेजिकली पढ़ना है, तो बेसिक से पढ़ना है, उसके लिए आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। एक ही क्लास हुई है, अगली क्लास इसकी दोस्तों आपकी एक फरवरी से होगी, फिर ये कंटिन्यू लगातार चलता जाएगा। अभी बीच में क्लास में सिर्फ एक ही क्लास हुई है। बारह बजे दोस्तों मेरी क्लास होती है, टाइमिंग मैं बता दूं, सवा एक बजे क्लास होती है maths की arun sir की, और उसके बाद ढाई बजे क्लास होती है puneet sir की reasoning की, ठीक है। तो ये क्लासेस होती है, इन क्लासेस को आप लोग पढ़ सकते हो। आप आना यहां, बारह महीने का सब्सक्रिप्शन लेना दोस्तों। अब फीस आपकी बढ़ चुकी है, जैसा कि बताया गया था, वो हो गई है पैंसठ सौ रुपए। तो पैंसठ सौ रुपए फी आपकी दोस्तों, और इसमें आप इस कोड का इस्तेमाल कर लेना, बेनिफिट आप ये ऐसे करके उठा सकते हो। AVP10 का कोड का इस्तेमाल करना, टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा, बढ़िया है, फायदा आ जाएगा आपको, ठीक है। तो ऐसे करके कर सकते हो। Now it's for you, इसका इस्तेमाल करना दोस्तों अपने हिसाब से। बाकी दोस्तों हमसे खत्म करते हैं, मिलते हैं अब आपसे दोपहर में तीन बजे, फिर शाम को सात बजे मिलेंगे। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, जय हिंद, जय भारत, थैंक यू. नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है Vishal Parihar. सुबह के बज चुके हैं नौ और शुरुआत करते हैं हम दोस्तों आज की क्लास की। और आज हम फिल इन दी ब्लैंक्स का पार्ट नंबर थ्री पढ़ेंगे। पार्ट नंबर थ्री की तरफ पढ़ते पढ़ते बढ़ते बढ़ते मैंने इसका नाम रख दिया कि आज की क्लास आपकी बूस्टर क्लास होने वाली है। हम लोग पार्ट नंबर वन में ये सीख लिए थे कि किस किस टाइप के fill in the blanks exam में आते हैं। पार्ट नंबर टू में हम उसके टाइप से लेकर आगे बढ़ गए थे, नंबर ऑफ क्वेश्चन की हमने प्रैक्टिस करना शुरू की थी। आज हम उसी नंबर ऑफ क्वेश्चन की प्रैक्टिस को एक लेवल और अप करेंगे। वो लेवल रखेंगे जो ज्यादातर कंफ्यूज करता है एग्जाम में, तो वो कंफ्यूजन आपके दिमाग में ना बने, तो उसके लिए ये वाली क्लास है। स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आप लोग एक काम करें, जल्दी से सेशन को ना एक बार शेयर मार दें और अपनी कॉपी किताबें उठा लें। उस कॉपी किताब में सब कुछ लिखना शुरू कर देंगे दोस्तों, जो भी कुछ आपके लिए लगेगा कि हाँ समथिंग विच इज न्यू।
हर वो चीज जो नई है आपके लिए उसको लिख लो, नोट कर लेना, बस आपका आज का काम यहां से हो जाएगा शुरू। ठीक है, देखो कमाल की कुछ एक इंफॉर्मेशन मैं और दे दूं। कमाल की इंफॉर्मेशन ये है कि आज आप ये फिल इन दी ब्लैंक्स कर रहे हो, इसी फिलर की हम एक और एक्सरसाइज को आगे बढ़ाएंगे और नंबर ऑफ क्वेश्चन की प्रैक्टिस के लिए कुछ क्वेश्चन हम यहां कर रहे होंगे, कुछ क्वेश्चन हम सेशन कर रहे होंगे। आज दोपहर में मिलेगा 3 बजे आपकी Unacademy फ्री क्लास में, तो अपने पास ना एकदम से टाइम भी रहेगा। तो आप लोग जो नए हैं, जो लोग नहीं जानते हैं, Unacademy की 3 बजे वाली क्लास में आना। कल वाली क्लास हो नहीं पाई थी कुछ रीजन की वजह से, बट आज क्लास फिर से रेगुलर ये क्लास होती है, आधे घंटे पौन घंटे की क्लास होती है, आराम से आना इस क्लास में। इस क्लास में कैसे आते हैं मैं आपको बताता हूं। जो बिल्कुल नए हैं ना, आप Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करना, मेरा नाम ढूंढना Vishal Parihar, वहां पर मेरी प्रोफाइल में क्लास मिल जाएगी। स्पेशल क्लास में लिखा होगा बूस्टर सेशन फिलर, ऐसा लिखा होगा। इनविटेशन कोड आपका ये है, आपको इनवाइट किया जा रहा है AVP10, या आप इनविटेशन कोड डालना, क्लास आपकी ओपन हो जाएगी। ठीक है, तो कुछ हम क्वेश्चन यहां करते हैं, कुछ क्वेश्चन वहां करेंगे, बढ़िया तरीके से फर्स्ट क्लास तरीके से सीखेंगे। ठीक है, क्वेश्चन दोस्तों मैं दिखा रहा हूं, ये रहा क्वेश्चन आपके सामने और आप करेंगे इसको। मैं सबको क्वेश्चन कर, करने का टाइम दे रहा हूं आपको, है ना, टाइम लो और टाइम के साथ इसका आंसर करना है। कुछ तो गड़बड़ है, हाँ आवाज ये लो दोस्तों, ये रहा टाइम, ध्यान से देखो, ध्यान से बताएंगे। मैं बिल्कुल साइड हो गया हूं। ओके, टाइम्स अप दोस्तों, समय खत्म हो गया आपका, 1 मिनट। हाँ, आंसर यहां आना शुरू हो गया है। आंसर सबने अपने अपने हिसाब से आंसर दिया है। ए भी आ रहा है, बी भी आ रहा है, ई भी आंसर आ रहा है। पढ़ते हैं दोस्तों, और आपको एक क्लू से ही पकड़ के इसका आंसर कर पाएंगे, तो कैसे करेंगे आंसर।
Dash the defeat of Tipu Sultan, Tipu Sultan की हार के डैश, हार के डैश से in the fourth Anglo Mysore war में, कौन सी वॉर में? फोर्थ एंग्लो मैसूर वॉर में डेट दी है, ऐसे करके ईयर दिया है। इन श्रीरंगपट्टनम, यहां जगह में जो ब्रिटिश आर्मी थी उसने अपने आप को इटसेल्फ को कुछ डैश किया इन दी विसिनिटी, विसिनिटी बोला जाता है एरिया को, आसपास के क्षेत्र को, of the old city area of Bangalore, जो बैंगलोर का ओल्ड सिटी एरिया का एरिया का क्षेत्र था वहां पर उसने अपने आप को डैश किया। तो ये वॉर हुआ होगा जहां पर टीपू सुल्तान की डैश के साथ उसने अपने आप को डैश किया। तो क्या किया होगा, अब आप जब स्टार्ट करते हो ना और आप किसी भी चीज के बारे में बताते हो तो प्रीपोजिशन का बड़ा रोल होता है। जरा पहला हमने प्रीपोजिशन देखा, लिखा हुआ बाय, बाय को आप प्रीपोजिशन लगाते हो तब जब आप ये कहते हो कि ये काम करके ऐसा हुआ। फॉर एग्जाम्पल अगर सेंटेंस आपका इस तरीके से लिखा होता बाय डिफीटिंग टीपू सुल्तान, अगर इस तरीके से कुछ करके लिखा होता, ये काम करके वो काम करके, यानी कि उसके बाद वर्ब दी होती और उसमें आईएनजी लगा होता, तो आपका यहां पर बाय से बन सकता था, यानी कि बाय से बनने के चांसेस नहीं बन रहे। क्या ये बात दोस्तों क्लियर हो रही है? बाय से बनने के चांसेस यहां पर नहीं बन रहे, इसका मतलब ये गलत हो गया, आपने ऑप्शन नंबर ए पूरी तरीके से हटा दिया। ठीक है, ऐसे करके सेकंड ऑप्शन में आई लिखा हुआ है विद, विद दी डिफीट, अब ये बन सकता है विद दी डिफीट, डिफीट के साथ साथ with the defeat of Tipu Sultan in the fourth Anglo Mysore war, in here the British army dash itself, garrison itself दिया है। And I am pretty much sure garrison आपका ऐसा वर्ड है जो कि साधारण और जनरल भाषा में यूज नहीं होता। कोई नहीं कहता कि I am garrisoning you, I am garrisoned, ऐसे कोई यूज होता नहीं है, इसलिए सबको पता नहीं होगा, ये बात अलग है। अब मैं ऐसे ही चल रहा हूं जैसे कि मुझे पता नहीं है, मुझे पता नहीं है तो मैंने तो गैस ही नहीं कर पाऊंगा, सही भी हो सकता है गलत भी हो सकता है, लेकिन मुझे लग रहा है ये हो सकता है, ये बिल्कुल नहीं होगा। तो अभी इसको छोड़कर हम बाकियों पे कोशिश करेंगे। नेक्स्ट देखो, at the defeat of this, आगे गार्नर किया। गार्नर का मतलब कॉमन वर्ड है, ये काफी ज्यादा आपने जरूर सुना होगा, जिसका मतलब होता है कलेक्ट करना। तो हमने देखा ब्रिटिश आर्मी ने कलेक्ट करा अपने आप को, ऐसा तो नहीं अपने आप को कलेक्ट किया बिखर गई आर्मी, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, समेट लिया है <laughs> कलेक्ट नहीं किया, कलेक्ट नहीं कर सकते, यानी गार्नर आपका गलत हो गया। अगला दिया आर्मर्ड। आर्मर्ड होता है कि मतलब सारे आर्म्स से लेकर अपनी रक्षा करना, हथियारों बंद, हथियार बंद होना, उसे बोलता बोला था आर्मर्ड। अगर मैं हथियार बंद हूं तो मैं प्रोटेक्टेड हूं, कोई आएगा तो मेरे पास गन है, मेरे पास तलवार है, मेरे पास कुछ हथियार है, उसे बोला जाता आर्मर्ड होना। बट आर्मर्ड बिल्कुल लग सकता है, गलत नहीं हो सकता, लेकिन उससे पहले लिखा है on, on the defeat of, तो ये डाउट क्लियर कर सकता है ऑन द डिफीट ऑफ, लेकिन आपको समझना होगा इसका मतलब क्या हो जाएगा, उनकी डिफीट पर ऐसा हुआ ना, डिफीट पर ऐसा होने का मतलब तो होता है कि डिफीट हुई, डिफीट पर कुछ इंसिडेंट होता तब आप ऑन लगाते। On the defeat of him, उनकी डिफीट के, उनकी डिफीट के ऊपर we are organising a party, हम एक पार्टी ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, तब तो होता कि ऑन करके तब लगता जब वो उसका एक तरीके का कॉज बता रहा होता और उसका इंपैक्ट किसी दूसरे सेंटेंस में होता। और एग्जाम्पल दे रहा हूं, on the start of new business, new business के स्टार्ट पर, on the start of new business I am offering some of my goods free of cost. मैं कुछ अपने गुड्स को फ्री ऑफ कॉस्ट ऑफर कर रहा हूं, किस चीज के उपलक्ष्य पर, on the start of this. तो हम ऑन को उधर यूज करते हैं जिस वजह से ये गलत हो गया। अदरवाइज आर्मर आपको बिल्कुल देखने में लग रहा होगा यार ये तो बिल्कुल सही हो सकता है, बट इस वजह से ये गलत हो गया, इस वजह से आपका ये नहीं लगेगा। मतलब आपके क्लूज कहीं ना कहीं दिए होते हैं जो कि आपको बहुत अच्छे से बारीकी से समझाते हैं। एंड में दिया है फॉर और लेफ्ट, फॉर और लेफ्ट का कोई लेना देना नहीं, left itself in the vicinity. अब यानी गैरिसन बताया, गैरिसन का मतलब बेसिकली प्रोटेक्शन होता है, प्रोटेक्ट करना, प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट करना, रक्षा करना, वही होता है जैसे कि आर्मर, बट विद वाला लग जाएगा। कैसे हो गया? With the defeat of Tipu Sultan in the fourth Anglo इधर वॉर में, यहां से यहां, जिसकी डिफीट के साथ जो ब्रिटिश आर्मी थी उसने गैरिसन किया अपने आप को, यानी प्रोटेक्ट किया फिर उसने अपने आप को in the vicinity of the old city of Bangalore, ऐसे करके ये बना। क्या ये बात समझ में आई दोस्तों? थोड़ा सा यहां पर वोकैब की नॉलेज, थोड़ी सी यहां पर जनरल इंफॉर्मेशन, थोड़ी थोड़ी नॉलेज मिलाकर इसका आंसर पूरा बन पाता है। So this is all about जो आपने देखा है and this is the answer. Now tell me दोस्तों, क्या ये समझ में आ गया why option number B is the right answer? मैंने लॉजिक बताया है, रटना नहीं है। और एग्जाम में बिल्कुल ऐसा हो सकता है कि आपको वर्ड के मतलब नहीं आए, बट वर्ड के मतलब नहीं आए तो आपको कोशिश करनी क्या कोई और क्लू है, हो सकता है कोई और क्लू मिल जाए जिसको देखकर आप इसका आंसर कर लो कि यार ऐसे नहीं यार तो ऐसे हो सकता है, ऐसे नहीं है तो ये ऐसे हो सकता है, ऐसा बिल्कुल हो सकता है। तो you will try to do it, आप इसे सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। सबको समझ में आया दोस्तों? मुझे बताएं। जी सर समझ में आ गया है ना? जी सर समझ में आ गया। और आपको एक मैं और तरीका बता दे रहा हूं, एकदम शानदार तरीका। आपको अपनी वोकैब को इंप्रूव करना है। कैसे इंप्रूव करोगे? दो चीजें करनी है बस। Number one, the Hindu editorial पढ़ते हो, जो भी वर्ड आपके लिए नया आए आपके पास ऐसी कोई नोटबुक होनी चाहिए। दोस्तों मैं अपनी आज भी नोटबुक एक बना के रखता हूं, ऐसा कोई रजिस्टर लेके रखो और जो भी आपको लगे हाँ कुछ नया है मेरे पास, उसे लिया लिख लिया, उसे लिया लिख लिया। देखो मैं आज भी लिखता हूँ, ये मेरा पेज ही ओपन हो गया तो कुछ दिख रहा है कि english में कितने कितने मार्क्स का english आया, कितने में कितने कितने क्वेश्चन किए, ये मेरी चीजें, मेरा ना सब कुछ लिखा रहता है कि कितने में क्या क्या आएगा, क्योंकि मैं लिख कर रखता हूं, क्योंकि लिखूंगा तब याद रहेगा। भले ही मैं मैं तो आपसे ज्यादा टाइम से यूट्यूब पर हूं, जब यूट्यूब पर लाइव का ऑप्शन भी नहीं आता था तब से मैं यूट्यूब पर पढ़ा रहा हूं। अब चीजें तो मैं ऑनलाइन ही करूंगा, मुझे मालूम है कितनी भी ऑनलाइन करो। कल मैं क्लास में पढ़ा रहा था ऐसे करके, देखो दोस्तों दिख रहा है क्वेश्चन नंबर 19, 20, 21, ये मैं क्लू लिखवाना सिखा रहा था कैसे क्लू लिखा जाता है एक रफ हैंड राइटिंग में, और जल्दी जल्दी एग्जाम में होंगे तब आप कैसे लिखोगे। तो मैं इसलिए बताता हूं दोस्तों, जितना ज्यादा आप ऐसी प्रैक्टिस कर लोगे उतना ज्यादा दिमाग में सेट रहता है। मैं आपको और अपनी बता रहा हूं, हम और आप उस जनरेशन के लोग हैं जहां पर हम लोगों ने अपनी ऑफलाइन स्टडी ही करी है, कॉपी किताबों से ही पढ़ा है। अब आगे आने वाले बच्चे जो पैदा होंगे उसके बाद वो आगे बढ़ेंगे, उनका एक अलग एक्सपीरियंस होगा, तो उनको इसकी शायद इतनी जरूरत ही ना पड़े, है ना। हमें और आपको जरूरत पड़ेगी, हमें और आपको मजबूत भी होना है। समझ रहे हो मेरी बात? ऐसे करके तो इसलिए मैं बोलता हूं नोटबुक जरूर बना के रखना, आपको सब याद हो जाएगा, कुछ रहेगा नहीं जो आपको याद ना हो। मैं सजेशन ऐसे ही देता हूं, मतलब एक्सपीरियंस के हिसाब से देता हूं, ऐसे फालतू बात तो करूंगा नहीं <laughs> है ना। देखो तीनों के मतलब दिए हुए, गैरिसन का भी लिख दिया मैंने, गार्नर का भी लिख दिया, आर्मर का भी लिख दिया, ताकि आपको पता रहे। ठीक, चलो क्वेश्चन नंबर 15 पे पहुंच चुके, 13 तक कर चुके थे पार्ट नंबर 2 में, है ना। जो लोगों को नहीं मालूम है सर बारीक बाकी क्वेश्चन क्या है, वो पार्ट नंबर 2 में कर चुके थे हम, 1 और 2 में, ये 3 है पार्ट। करो जरा इसको करो, ठीक है, कोशिश करेंगे इसको करने की। बताओ आंसर आना शुरू हुआ, ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, डी आ रहा है, सी भी आ रहा है, किसी मतलब एक पर ऐसा फिक्स तो नहीं आ रहा है, काफी सारे अलग अलग करके आ रहे हैं। ठीक है, तो एक काम करते हैं, हम इसे समझते हैं कि क्या इसका मतलब बन सकता है, कैसे करके हमें इसे पढ़ना चाहिए। ठीक है, after a relationship dash over one and half centuries, one and half centuries तकरीबन डेढ़ सौ साल तक रिलेशनशिप जो है उसके डैश होने पर, डेढ़ सौ साल तक रिलेशनशिप क्या होगा, रिलेशनशिप चला होगा। और रिलेशनशिप के बारे में तो आप लोग बहुत अच्छे से समझते होंगे। हैं, हाँ सर हमारी उम्र ही ऐसी है सर, क्या करें, समझते हैं अच्छे से। वही है रिलेशनशिप, वो जो रिलेशनशिप है ना एक हफ्ते वाला, ये डेढ़ सौ साल का रिलेशनशिप की बात कर रहे हैं। तो डेढ़ सौ साल का रिलेशनशिप कुछ डैश है over one and half centuries, मतलब तकरीबन डेढ़ सौ साल के आसपास तक का ऐसा है। On July fourteen Kolkata bid an emotional dash to a mode of communication called the telegram.
तो एक मोड ऑफ कम्युनिकेशन टेलीग्राम के थ्रू इन्होंने कुछ एक इमोशनल डैश किया, कोलकाता ने 14 जुलाई को इमोशनल कुछ डैश किया। एक इतने रिलेशनशिप के बाद इमोशनल क्या किया होगा, इमोशनल हो जाता ना आदमी, क्या किया होगा उसने, फेयरवेल की होगी। फेयरवेल हो सकती है, 10वीं में 12वीं में आपकी फेयरवेल हुई होगी, है आ, कुछ वो फूल सितारे लगे होंगे क्लास में, आप बढ़िया कपड़े पहन के आए होंगे उस दिन <laughs> स्कूल में, बढ़िया फर्स्ट क्लास चला होगा, तो वो पार्टी वार्टी टाइप की हो रखी होगी। ये फेयरवेल, यार ऐसा फेयरवेल नहीं है। फेयरवेल तब जब विदाई दी जाती है, हो सकता है, हम नॉट, मतलब हो सकता है। रिलेशनशिप यहां लिखा है ए आफ्टर आवर रिलेशनशिप, और फिर यहां पर इमोशनल रिलेशन, तो कोई लॉजिक नहीं कि उन्होंने इमोशनल रिलेशन किया ना। अडियू दिया, अडियू का तो मतलब ही नहीं पता होगा अडियू क्या है। गुड बाय, उन्होंने कहा एक इमोशनल गुड बाय कहा है, गुड बाय बाय बाय, आज के बाद हम लोग नहीं मिलेंगे, तुम हमें ब्लॉक कर दो, हम तुम्हें ब्लॉक कर दे, ए, ना ना ना, ऐसा कुछ नहीं हो रहा। हेलो, ये इमोशनल हेलो इन्होंने कहा। इमोशनल हेलो कौन सा होता है? हेलो, हेलो सर, हेलो, तो ऐसा वाला हेलो भी नहीं हुआ होगा, कुछ तो हुआ है लेकिन ऐसे यार, यानी कि एंड में कुछ है तो इमोशनल टाटा बाय बाय कुछ तो चल रहा है। अब इधर से पता चलेगा, उधर से नहीं पता चला, अब इधर से पता चलेगा, यहां पर ढूंढो। After a relationship traversing over one and half year century, ये ट्रेवर्स हो रखा है। ट्रेवर्स का मतलब क्या होता है? किसी ने ट्रैवल किया हो एक जगह से दूसरी जगह पूरा, या नेगोशिएट किया हो, कोई ट्रैवल का सेंस आ रहा है क्या? एक जगह से दूसरी जगह कोई ट्रैवलिंग का सेंस आ रहा है क्या? Not at all. After relationship, एक जब रिलेशनशिप है वो ट्रैवल करके डेढ़ सौ साल तक ट्रैवल उसने किया है। ये डोरेमोन का गैजेट तो था नहीं जिसमें बैठ के डेढ़ सौ साल पीछे और आगे चले गए। तो ये ट्रेवर्सिंग की जगह के चक्कर में फेयरवेल आपका रॉन्ग हो गया। आफ्टर अ रिलेशनशिप एक्सटेंडिंग, हाँ ये एक्सटेंड रहा। पहले ये रिलेशनशिप सिर्फ चार सालों का था, उसके बाद इन्होंने एक प्रोडक्ट का इस्तेमाल किया जिसके बाद ये रिलेशनशिप एक्सटेंड होकर डेढ़ सौ साल का हो गया। नहीं, ये भी नहीं होगा। एक्सटेंड का मतलब होता है बढ़ाना, किसी चीज को आपने बढ़ा दिया। एक्चुअली कोई चीज की लिमिट कुछ और थी, किसी चीज का टाइमलाइन कुछ और थी, पहले कुछ और था, उसके बाद उसे बढ़ाया गया, उसे बोला जाता है एक्सटेंड। एक्सटेंड वर्ड ही तब लगता है, एक्सटेंडेड पीरियड, बढ़ा हुआ समय, सुना है ना एक्सटेंडेड। कई बार एक्सटेंशन लगा देते हैं लोग, जब जगह नहीं बनती उसके बाद ये एक्सटेंशन, जगह का नाम के बाद एक्सटेंशन लगाते हैं। एक एग्जांपल देता हूं, ये दिल्ली, दिल्ली के पास में बना है नोएडा, तो नोएडा का नोएडा एक्सटेंशन बना है। इस तरीके से शहरों में लोग उसके एक्सटेंशन बना देते हैं, यानी वो बढ़ा हुआ है। तो ऐसा नहीं था कि पहले ये रिलेशनशिप तय किया गया होगा, ऐसा कहीं कुछ लिखा नहीं ना कि पहले ये पांच साल का था यार, वो डेढ़ सौ साल का बना दिया, हट गया आपका, या रिलेशन के चक्कर में हट गया।
स्पैनिंग है, स्पैन होता है एक समय कि काफी समय तक जो चल रहा है कोई चीज, काफी समय तक जो चल रही है उसे बोला जाता है स्पैन, है ना, काफी टाइम तक फैली हुई है अक्रॉस, तो ये स्पैन हो सकता है। रेंजिंग भी होता है, एक तरफ से दूसरी काफी लंबे समय तक पहुंचना, वो आपका रेंजिंग भी हो सकता है। रेंजिंग और एक कवरिंग, कवरिंग नहीं होगा हटा दो, कवर नहीं कर रहे, ये दोनों बचते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं ये लिखा हुआ एडीयू है ना, एडीयू लिखा हुआ है। एक्चुअली एडीयू का मतलब गुड बाय ही होता है, जो गुड बाय ये लिखा है वही गुड बाय ही होता है। अब एडीयू आप कोई तो बोलते नहीं है, इतना स्टाइल में कौन स्टाइल मारता है जब वो इमोशनल हो रखा होता है, है इमोशनल हो रखा होता था इतना स्टाइल नहीं मारता था। इसमें से जज नहीं कर पाओगे, एडीयू और गुड बाय दोनों सेम है, जो गुड बाय है वही एडीयू, एडीयू का मतलब भी गुड बाय है। स्पैनिंग और रेंजिंग है। अब स्पैनिंग और रेंजिंग का समझो, रेंजिंग आप तब यूज करते हैं जब फिजिकल कोई प्लेस होता है ना, प्लेस, और उस प्लेस के बारे में बताते हैं ये प्लेस यहां से लेकर यहां तक फैला हुआ है, तब आप उसे वहां पर रेंजिंग लगाते हैं। किसकी रेंज कितनी है, कहां से कहां तक है, मतलब रेंजिंग आपका यूज ही तब होगा फिजिकल प्लेस होगा, 100 किलोमीटर दूर, 200 किलोमीटर दूर, 150 किलोमीटर दूर, किलोमीटर प्लेसेस डिस्टेंस की बात होती है, वहां आप रेंजिंग लगा सकते हैं। ये डिस्टेंस नहीं है, टाइम की बात हो रही है, और टाइम में आप स्पैन लगाते हैं, रेंज नहीं लगाते। टाइम में आप स्पैन लगाते हैं, रेंज नहीं लगाते। इस वजह से आपका स्पैनिंग करेक्ट होगा और आगे अड्यू करेक्ट होगा। क्या ये बात दोस्तों समझ में आई तो मुझे बोले जी सर समझ में आ गई, डन, है ना, जी सर समझ में आ गई। सब लोग मेरे को बताएं जी सर हमें समझ में आ गई, एक बार सभी लोग एवरीवन, है ना। ये तरीका है जिस तरीके को हमें समझना है, क्योंकि देखो एकदम से आंसर आप नहीं कर सकते। वो एकदम से आंसर अगर मैं कह दूं ये ये तो ये आंसर, तो वो तो बेवकूफ बनाने वाली बात है यार, ऐसा कौन से कौन से कोई आंसर कर पाएगा। हमें लॉजिकली समझना है कि आंसर है तो क्यों है। आज आप लॉजिकली समझना सीख जाओगे तो फिर वो बहुत सारे क्वेश्चन कर ले जाओगे। रटना कुछ भी नहीं है। एग्जाम में बिल्कुल ऐसा होगा आपको एडीयू का मतलब ही नहीं पता होगा। कितनों को पता था एडीयू का मतलब? जब तक आपने याद नहीं किया होगा, इन जनरल थोड़ी ना होता, जब तक याद नहीं करोगे तब तक नहीं पता रहेगा। अब आप याद करोगे नहीं करोगे, लेकिन कुछ और भी तो क्लू है जो कि आपको आंसर देगा, तो हमें उन्हीं क्लू से पहचानने की कोशिश करनी है। एकदम ऑर्डिनरी स्टूडेंट की तरह मैं पहचानने की कोशिश करवाता हूं, जैसे हम समझते हैं, सीख गए, चलो बहुत बढ़िया, शाबाश, सीखते जा रहे हैं। और ऐसे ही समझ लो, ऐसे ही क्वेश्चन आज हम आज स्पेशल क्लास में करेंगे, तो आप सब लोग स्पेशल क्लास में 3 बजे जरूर जुड़ना। मेरा नाम ढूंढो Unacademy पर, Vishal Parihar, मैं मिल जाऊंगा आपको, है, और मैं मिल जाऊंगा, मेरी क्लास लेना 3 बजे, सभी लोग आना, बढ़िया तरीके से हम ऐसी फिलर कर रहे होंगे। चलो दोस्तों आगे वाले कुछ क्वेश्चन करते हैं, 15 के बाद क्वेश्चन नंबर 16, here we have. चलो ध्यान से देखो और आराम से करो उसे, कम ऑन, ध्यान से देखो, आराम से करो, और अच्छा लगे तो थम्स अप भी दो। थम्स अप देने में कोई कंजूसी नहीं होनी चाहिए, <laughs> बताओ, सब लोग बताएंगे।
आंसर आना शुरू हो रखा है, ऑप्शन नंबर डी भी आ रहा है, सी भी आ रहा है। ओके, पढ़ते हैं दोस्तों, है ना, कैसे करके आंसर बना। दी स्टॉन्च प्रोपोनेंट्स, स्टॉन्च का मतलब क्या होता है कि आप ऐसे बता रहे हैं किसी भी चीज के बारे में कि किसी भी चीज के बारे में कमिटेड आपका अप्रोच, कोई भी प्रोपोनेंट है तो कमिटेड प्रोपोनेंट कि नहीं ऐसा ही होगा, तो वो उसे स्टॉन्च कहा जाता है। The staunch proponents of economic liberalisation, economic liberalisation का स्टॉन्च प्रोपोनेंट कि यार हाँ लिबरल हम करेंगे, लिबरल का मतलब फ्री कर देंगे, कोई भी आप आके बिजनेस कर सकते हो, कितना भी इन्वेस्टमेंट हो सकता है, कोई भी कैसे भी करके बिजनेस कर सकता है, इसी को ही इकोनॉमिक लिबरलाइजेशन कहा जाता है। तो the staunch proponents of economic liberalisation have often dash, अक्सर इसने कुछ डैश किया है, that the relaxation of state dash, कि अगर हम स्टेट का रिलैक्सेशन कर देंगे तो वो डैश करेगा, सॉरी स्टेट डैश का रिलैक्सेशन करेंगे will lead to a phenomenal growth, तो उससे काफी ज्यादा ग्रोथ होगी। फिनोमिनल का ग्रोथ का मतलब काफी बड़ी ग्रोथ होगी, एक कॉन्सेप्चुअल ग्रोथ होगी ऑफ इंडस्ट्रीज की, जो कि एफडीआई के द्वारा स्पर होगी। स्पर का मतलब होता है इंक्रीज होना, एफडीआई मतलब फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट से ये स्पर होगी। ठीक है, अब जरा शब्द समझते हैं, इतने मुश्किल वाले शब्द हम कैसे सीखेंगे। Staunch proponent economic liberalisation has often contended, contend का मतलब होता है विवाद होना, जंप का मतलब उछाल, हेजल का मतलब, अब हेजल दे रखा है, हेजल का बेसिकली मतलब होता है हैरेस करना, बोदर करना, परेशान करना। क्या हेजल का कोई लेना देना आएगा? जो बिल्कुल हटाया हट जाएगा वो हटा दो। वैसे जंप और हेजल दोनों के दोनों आपके हट रखे हैं, जंप और हेजल दोनों के दोनों हट गए, जंप और हेजल का कोई लेना देना नहीं है। जंप तो उछाल हो गया और हेजल का मतलब क्या होता है? हैरिश करना, हैरिश करना या फिर परेशान करना ना, बोदर करना, परेशान करना, हैरिश और बोदर कोई लेना देना नहीं है। बाकी दिया क्रॉस, तो ये ना देखो ना जंप आएगा ना हेजल आएगा ना क्रॉस आएगा, ये तीन नहीं आएगा, कोई लेना देना नहीं आ रहा है। आर्ग्यू और कॉन्टेंटेड हो जाएगा, दोनों का सिमिलर मतलब है ना, आर्ग्यू और कॉन्टेंटेड हो जाएगा दोस्तों, दोनों का सिमिलर मतलब है कि हाँ, क्योंकि जो staunch proponents of economic liberalisation has often dash, अक्सर ये आर्ग्यू होता है, अक्सर ये कॉन्टेंट किया है इसने, आर्ग्यू किया है, ये दोनों लगा सकते हो। अक्सर क्रॉस नहीं किया, अक्सर कोई जंप नहीं किया, अक्सर किसी को हैरेस नहीं किया, हैरेसमेंट नहीं आया। हम्म?
आगे बढ़े, क्या क्या आया है यहां पर? That the relaxation of state control, state control का रिलैक्सेशन या स्टेट निग्लेक्ट का रिलैक्सेशन? स्टेट निग्लेक्ट का कैसे रिलैक्सेशन हो सकता है? निग्लेक्ट का तो खुद का मतलब है ध्यान नहीं देना, ध्यान ना देना। निग्लेक्ट का खुद का मतलब है ध्यान ना देना। अगर आपने ऑप्शन नंबर ए लगाया, लिखा स्टेट निग्लेक्ट, स्टेट निग्लेक्ट में भी रिलैक्सेशन दे देना। रिलैक्सेशन किसमें? स्टेट तो वैसे भी ध्यान नहीं दे रही है, उसमें भी रिलैक्सेशन दे रहे हो। <laughs> रिलैक्सेशन तो वहां दिया जाता है जहां पर किसी भी चीज को बांध के रखा हुआ, अब आपको रिलैक्स किया जा रहा है, रिलैक्सेशन वहां दिया जाता है। रूल्स हैं, ये दस रूल आपको यही फॉलो करने पड़ेंगे, हाँ नहीं फॉलो करोगे तो गड़बड़ है। यहां रिलैक्सेशन दे दिया, मतलब रिलैक्सेशन आप वहां दोगे जहां कोई रूल ही नहीं है, जहां कोई ध्यान ही नहीं दे रहा, जहां सब कहीं का कहीं चला, वहां का आएगा रिलैक्सेशन। रिलैक्सेशन लॉजिकली फिट नहीं बैठता। बताओ रिलैक्सेशन क्या लॉजिकली फिट बैठता है? टेल मी दोस्तों, क्या रिलैक्सेशन लॉजिकली फिट बैठता है? It is not suitable, logically कहीं से भी सुइटेबल नहीं। हट गया, हटाओ उसे, भगा दो उसे, एक बच रहा और कौन बचे नहीं था यार। देखो जरा, the staunch proponents of economic liberalisation has often argued, अक्सर इसने आर्ग्यू ये होता है that the relaxation of state control, state control का रिलैक्सेशन अगर हो जाएगा will lead to phenomenal growth of industry spurred by FDI. जो एफडीआई के स्पर होने की वजह से काफी बड़ी ग्रोथ हो सकती है, एफडीआई बहुत ज्यादा आ जाएगी, उससे क्या ग्रोथ हो सकती है। ये बन गया ऑप्शन नंबर ई। अब अच्छा मेरे को एक बात बताओ, आप लोगों ने ये लैंग्वेज देखी, कई बार ऐसी लैंग्वेज स्टूडेंट के समझ में नहीं आता, लगता दिमाग से ऊपर जा रही है, लेकिन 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 डेली शाम को जब हम लोग गूगल न्यूज पढ़ रहे होते हैं तब वहां पर हम ऐसी ही तो लैंग्वेज सीख रहे होते हैं, यही तो भाषा होती है जिसको हम इतने आराम से मौज मौज में सीख जाते हैं कि वाह क्या बात बोली गई, हमें तो समझ में आ गया है, मौज मौज में सीख जाते हैं। सब बताओ यस और नो, बताओ यस और नो, है ना? वो तो बोलो यस और नो। बढ़िया, चलो बहुत बढ़िया, शाबाश, सही है, सीख गए ना, वेरी गुड। बस यही मैं चाहता हूं आप सीखते जाओ, सीखते जा रहे हैं दोस्तों। अगर आपको अच्छे से समझ में आता जा रहा है तो आप लोग अपना प्यार जरूर दे सकते हैं लाइक बटन में प्रेस करके। मैंने अभी तक कहा नहीं और इतनी देर से अगर अच्छा लग रहा है, बिल्कुल मैं कहूंगा दोस्तों अच्छा लग रहा है तो बिल्कुल थम्स अप देना है। और हमें ऐसे ही सीखना है जैसे हमें कुछ आता नहीं था और उसके हिसाब से हमने सीखा है। डोमिनियन दिया है और डोमिनेशन दिया है। डोमिनियन डोमिनेशन सेम मतलब रहता है इसका, जिसका मतलब है आपकी संप्रभुता होना, आपकी पावर चलना, वो होता है डोमिनियन। डोमिनियन नेचर होता है, डोमिनेशन उस प्रोसेस को बोलते हैं, उस एक्शन को बोलते हैं। मतलब दोनों का सेम हो गया। इनेबिलिटी किसी काम को ना कर पाना, बाकी मतलब तो सिंपल सबके बताई दिए मतलब, है ना दोस्तों। ये हो गया अपना क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, यहां पर सीखते हैं नंबर वन के बाद नंबर टू, नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। इसे करेंगे दोस्तों, आप लोग बताएंगे, ठीक है। ये लो बताओ, Okay, time's up. Hmm, time's up. क्या बता रहे हैं दोस्तों, ये मुझे देखकर अच्छा लग रहा है। जो लोग इसे ऑफलाइन देखेंगे उनके प्रूफ के लिए मैं यहां पर दिखा दूं कमेंट में कि जब आप धीरे धीरे सीखते हैं तो सच में सीख जा, सीख जाते हैं। और यहां पर ज्यादातर लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर ए आ रहा है। Very good and that's really really nice. आप अगर आंसर कोशिश करते हैं तो बिल्कुल आप सही ही कर पाते हैं और ये बहुत अच्छा है जब मैं देखता हूं मैक्सिमम लोगों का यहाँ आंसर सही है। इससे सिर्फ मैक्सिमम लोगों के बारे में पता चलता है कि अब जब सब कुछ आ रखा होता है ए बी सी डी करके सब, तो हमें मालूम पड़ता है यार मैक्सिमम लोग यहाँ पर सही आंसर नहीं कर पा रहे। कोई दिक्कत नहीं है, आपने बढ़िया आंसर किया, शाबाश। आ जाओ जरा इसी को ही पढ़ लेते हैं। वेरी गुड, यानी ज्यादातर लोगों को समझ में आ रहा है कि ये आंसर है। पढ़ के देखो, India has a vibrant publishing scene. काफी बड़ा हमारा यहाँ पर पब्लिशिंग सारी की सारी जो कंपनीज है, इंडस्ट्रीज है, काफी बड़े लेवल पर है। Thanks to not only the big publishers, सिर्फ बिग पब्लिशर्स को ही थैंक यू नहीं बल्कि but also a lot of quality dash little publishing houses. बहुत सारे छोटे छोटे जो क्वालिटी डैश रखते हैं, क्वालिटी डैश रखते हैं नहीं, क्वालिटी का ध्यान रखते होंगे, दैट डैश इट गोइंग, जो इसे बनाए रखने में मदद करते हैं। तो क्वालिटी का ध्यान रखने वाले बहुत सारे पब्लिशिंग हाउसेस हैं छोटे छोटे। So quality dash little publishing houses में क्या आ सकते हैं, क्वालिटी कॉन्शियस हो सकता है, क्वालिटी रेस्पॉन्सिव नहीं। क्वालिटी कॉन्शियस यानी क्वालिटी का ध्यान रखना, रेस्पॉन्सिव का मतलब हो जाता है रेस्पॉन्सिबिलिटी है, ध्यान तो आप कहने को इसको भी कह सकते हो, बट वो क्वालिटी रेस्पॉन्सिव नहीं होता, क्वालिटी कॉन्शियस होता है। आपने टर्म सुना है कि he is very health conscious, she is very health conscious, ये लोग काफी हेल्थ कॉन्शियस हैं, सबको एकदम हेल्थ कॉन्शियस रहना चाहिए। सुना होगा टर्म आपको कि आपको क्या खाना है क्या नहीं खाना है ना, ये कॉन्शियसनेस इसी को तो बोलते हैं, यानी कि आप उसमें बहुत सजग है, आपको ध्यान नहीं उस पर ज्यादा ध्यान देना है, तो वही आपको कॉन्शियस होता है, रेस्पॉन्सिव नहीं। अपराइज भी कभी नहीं आएगा। अपराइज का मतलब होता है कि आपके बारे में आप इंफॉर्म कर रहे हैं किसी को, वो होता है अपराइज करना। ऐसे लिख लो, अपराइज वर्ड है, जिसका मतलब है इन्फॉर्म करना किसी को, और आपने इन्फॉर्म्ड हो गया तो माइंडफुल भी ध्यान रखना होता है, कॉग्निजेंट भी ध्यान रखना, मतलब सबका ध्यान रखना ही है, बट रेस्पॉन्सिव, कॉन्शियसनेस, अप्राइज, इन सबके यूजेस अलग अलग है। तो कॉन्शियस आपने लगा यहां पर quality conscious, little publishing houses है दैट कीप इट गोइंग, जो इसे लगातार बनाए रखते हैं कि चल, चलते रहता है कि हाँ भाई चल रहा है, ये ही वाइब्रेंट पब्लिशिंग सीन है हमारा, कि हमारे यहाँ पर वाइब्रेंट है, काफी बड़े लेवल पर इसका ध्यान दिया जाता है। ये करके दोस्तों हमारे सामने दिया हुआ है। क्या ये कंपाउंड नाउन है? अरे भैया सचिन तिवारी, तिवारी जी, तिवारी जी ने पूरा चैट बॉक्स भर डाला, कंपाउंड नाउन और दस बार क्वेश्चन मार्क लगा के copy paste copy paste copy paste. Tiwari ji ये नाउन है ही नहीं, ये आर्ट, ये ये प्रीपोजिशन है, नाउन तो यहां पर ये है हाउसेज, बाकी एडजेक्टिव है ये सब, पब्लिशिंग हाउसेज, छोटे publishing houses, quality conscious publishing houses, ये सारे के सारे एडजेक्टिव है जो हाउसेज नाउन है उसको बता रहे हैं। ये हाइफन लगे रहने से नाउन नहीं है, ये कंपाउंड नाउन कोई नाउन नहीं है। समझ गए तिवारी जी? और सुनो तिवारी जी, ऐसा नहीं होता कि आपको ये लगे कि एक नाउन के साथ एक ही एडजेक्टिव होता है। जैसे कि मेरे पास एक ये पेन है, I have a pen, pen noun है, मैंने कहा I have a black pen, तो ब्लैक एडजेक्टिव हो गया। I have an old black pen, old भी एडजेक्टिव है, ब्लैक भी एडजेक्टिव है, पेन नाउन है। I have an old old Chinese black pen, मेरे पास एक ओल्ड चाइनीज ब्लैक पेन है, तो ओल्ड भी है, चाइनीज भी है, ब्लैक भी है, तीन एडजेक्टिव हो गए, है ना। I have an old broken Chinese black pen, चार, तो कितने भी एडजेक्टिव हो सकते हैं जितनी क्वालिटी उसकी बताई जा रही है, है ना। और ऐसा ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। ये सिर्फ तिवारी जी को ध्यान नहीं रखना कि तिवारी जी ध्यान रखेंगे, सबको ध्यान रखना है, ठीक है, ध्यान रख लेना, हाँ सबको ध्यान रखना है, सिर्फ तिवारी जी नहीं, सिलेक्शन सबको लेना है, ठीक है। चलो ठीक है दोस्तों, आज के लिए सेशन में इतना रखते हैं, अपना आधा घंटा कंप्लीट हो गया और उम्मीद करता हूं आप इस आधे घंटे में खूब सीख गए होंगे, बढ़िया तरीके से सीख गए होंगे आप सभी लोग। अब मिलेंगे आप सभी लोग स्पेशल क्लास में तीन बजे, हमेशा की तरह जैसे मिलते हैं। आपको simply Unacademy learning app download करना है और वहां पर मेरा नाम ढूंढना है, Vishal Parihar, मैं आपको मिल जाऊंगा। मेरी प्रोफाइल में आना, क्लास देख लेना, इस कोड का इस्तेमाल करना, आपकी क्लास ओपन हो जाएगी। कितने लोग आने वाले हैं दोस्तों यहाँ पर, ये मेरे को बताओ कि जी सर बिल्कुल आने वाले हैं, तीन बजे आपकी क्लास है, जाके कर लेना उसे एनरोल पहले से। बाकी आप सब लोग प्लस कोर्स में पढ़ना चाहते हैं, प्लस कोर्स में भी पढ़ना, सब्सक्रिप्शन लेना दोस्तों, इसी कोड का इस्तेमाल करना, आपको टेन परसेंट ऑफ मिलेगा, ठीक है। आप आओ आज क्लास में, देखो बढ़िया तरीके से। बाकी आप लोगों के लिए एक नया कुछ प्लान और कर रहे हैं हम लोग, और ये जो छह महीने बचे हुए, छह महीने में पांच एग्जाम कैसे निकाल लिए जाएं, arun sir, Vishal sir, puneet sir तीनों प्लान कर रहे हैं और एक दो दिन में आपको हम पूरी प्लानिंग बताएंगे। तो जो लोग ऑलरेडी प्लस का सब्सक्रिप्शन लिए हुए हैं तो उनके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, पूरा का पूरा बेनिफिट है।
फायदा ही फायदा है। तो आप लोगों के लिए ही प्लानिंग किया जा रहा है, अकॉर्डिंग टू सिचुएशन हम लोग प्लानिंग करते हैं और बेनिफिट आपको मिलता है। और जो लोग नहीं है प्लस पर दोस्तों, आप लोग भी प्लस पर आओ, क्योंकि प्लस और यूट्यूब दोनों की कॉम्बिनेशन से हम चीजों को सीखते हैं, है ना। चलिए बाय बाय दोस्तों, bye bye, take care, love you all, जय हिंद, जय भारत, थैंक यू। हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? Good morning, my name is Vishal Parihar और आप लोगों का स्वागत है इस सेशन में। बढ़िया शानदार क्लास करेंगे हम लोग। वैसे तीन पार्ट कर चुके हैं फिल इन दी ब्लैंक्स के। पार्ट नंबर वन में हम लोगों ने देख लिया किस किस तरीके के फिलर आते हैं, पार्ट नंबर टू कर लिया, पार्ट नंबर थ्री कर लिया। पार्ट नंबर थ्री में बहुत सारे क्वेश्चन किए थे and along with that, along with that हम लोगों ने एक स्पेशल क्लास भी की थी पार्ट नंबर थ्री की, जिसमें हम लोगों ने फिल इन दी ब्लैंक्स किए थे। Now I want to ask you a question, कितने लोगों में से वो लोग हैं जो स्पेशल क्लास को देख चुके हैं? क्योंकि उस स्पेशल क्लास में मैंने रेस्ट ऑफ द क्वेश्चंस कराए थे। Questions were very important. Important क्यों है क्वेश्चंस? क्योंकि उनके वर्ड हैं आसान बट उनके यूजेस अलग अलग हैं, है ना। यही तो चीज होती है जो आपको कंफ्यूज कर देती है, अंदर से आपको भरोसा दिलाती है कि यार मेरे को तो सब कुछ आता है, बट उनके यूजेस जब अलग अलग हो जाते हैं सब बेकार हो जाता है। यूजेस आने भी बहुत जरूरी है। उसके आगे की क्वेश्चन अब हम लोग यहां से करेंगे, स्टार्ट करेंगे यहां से। आप सब लोग आ जाओ दोस्तों, शुरुआत करते हैं सेशन। मुझे सब लोग बताओ कितने लोगों ने देखा है वो सेशन, क्योंकि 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 आज भी आज भी मैं यही करने वाला हूं कि आज भी मैं स्पेशल क्लास में इस सेशन को कंप्लीट करने के बाद फिर इसका रेस्ट ऑफ द क्वेश्चंस को स्पेशल क्लास में हम कंप्लीट कर रहे होंगे, मतलब कंप्लीट कर लेंगे ये करके। जितने मैक्सिमम क्वेश्चन आप कर लोगे ना फिलर के, उतना ज्यादा मजा आएगा। आप आज आज आप लोग फिर से मिलोगे दोस्तों स्पेशल क्लास में, तीन बजे मिलेंगे आप सभी लोग, थ्री पीएम मिलेंगे दोस्तों Unacademy फ्री स्पेशल क्लास पर। अब आप में से जो लोग नए हैं, मैं आप सबको बता दूं किस तरीके से ये क्लास होती है। डेली क्लास होती है ये क्लास, एक तरीके से आप सीखते जाओगे, है ना, कि किस तरीके से हमें क्वेश्चन करने हैं। और इस क्लास में आपको फिलर्स कर रहे होंगे हम। आज के जितने यहाँ हो जाएंगे क्वेश्चन उतने हम यहाँ करेंगे, बाकी रेस्ट ऑफ आज हम यहाँ करेंगे। सिंपली मेरा नाम सर्च करना Vishal Parihar Unacademy पर मैं मिल जाऊंगा, और वहां पर मेरी क्लास को ओपन करना, इस कोड को लगाना, ये इनविटेशन कोड है, क्लास ओपन हो जाएगी। This is the invitation code, class open हो जाएगी, ठीक है। ऐसे करके बस इतना कर लेना, आज की क्लास मिल जाएगी। रेडी है सभी लोग? सब रेडी है? सारे सेशन देखते हैं, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। बस यही मुझे उम्मीद है आपसे, सीखते जाओ, बढ़ते जाओ, क्योंकि मैं नहीं चाहता आधा अधूरा देखो। जब आप आधा अधूरा देखते हो तो तुम आधे अधूरे रह जाते हो, फायदा ही नहीं रहता। आधा अधूरा पढ़ने से कोई मतलब ही नहीं है, उसका कोई बेनिफिट ही नहीं होता, है ना। पूरा कंप्लीट देखना होता है सेशन को। चलो दोस्तों शुरुआत करते हैं सेशन में। यहाँ आपके सामने बाईसवें क्वेश्चन से स्टार्ट कर रहे हैं। क्वेश्चन अपने सामने हो चुके हैं इक्कीस, है ना। तो बाईसवें क्वेश्चन से करते हैं दोस्तों स्टार्ट।
और ये टाइमर के साथ करते हैं स्टार्ट, ठीक है। हर क्वेश्चन को करेंगे वही तीस सेकंड ले रहे हैं। हम्म, बताओ, ये लो करो जरा, बताओ। हम्म, आंसर करना शुरू करो, क्या आप लोगों का आंसर आ रहा है? ऑप्शन ए आना शुरू हुआ, ज्यादा लोग आ रहे हैं ऑप्शन ए पर, वेरी गुड। ऑप्शन ए आ रहा है, प्रोफाउंड आ रहा है, ऑप्शन बी आ रहा है, प्रोफाउंड आ रहा है, वेरी गुड, शाबाश। ओके, ए आ रहा है, बी आ रहा है। मैं आपको देखो पढ़ के बताता हूं, हमें वोकैब की यूज और वोकैब का मतलब सब पता होना जरूरी है, और थोड़ा थोड़ा जो नहीं पता होगा वहां पर हम गेस करेंगे, ठीक है। He said, ही ने कहा that the contemporary social values, contemporary कोई चीज होती है ना तो जिसका मतलब होता है उसी सेम समय पर। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात कर रहे हैं आज के टाइम की 2021 की, तो हमारे समय में अब 2021 में क्या क्या चल रहा है वो सारा का सारा जो, जो भी काम होगा वो कॉन्टेम्पररी हो जाएगा, मतलब एक ही सेम समय काल में कोई चीज हो रखी होती है ना तो उसको हम बोलते हैं कॉन्टेम्पररी। तो उन्होंने कहा he said that the contemporary social values could be flippant, जो कॉन्टेम्पररी सोशल वैल्यूज हैं वो फ्लिपेंट हो सकती हैं। फ्लिपेंट का मतलब क्या हो जाता है दोस्तों, कोई भी एक ऐसी चीज जिसको लेकर आप रेस्पेक्टफुल एटीट्यूड नहीं दिखाते, रेस्पेक्टफुल अपना व्यू नहीं देते, रेस्पेक्टफुल अपनी अपना नजरिया नहीं रखते, तो वो होता है आपका फ्लिपेंट, यानी कि not respectful. तो ये कह रहे हैं कि ही ने कहा कॉन्टेम्पररी सोशल वैल्यूज है could be flippant, वो फ्लिपेंट हो सकती है। फ्लिपेंट मतलब उस, ऐसा हो सकता है कि उसको कोई रेस्पेक्ट नहीं दे रहा, ऐसी वैल्यूज हो सकती है जिसको कोई अच्छे से ध्यान से देख नहीं तो हो सकती है फ्लिपेंट। यानी कि आपको मालूम पड़ गया एक तो यार ये नेगेटिव वर्ड आ गया flippant, and dash at sometimes, और कई बार ऐसी हो सकती है। तो हमने देखा कई बार कैसी हो सकती है, जैसी भी हो सकती है। ये आपका क्लू है, ये आपका क्लू है, एंड आपका कंजंक्शन है दोस्तों। यहां जो आएगा आपने देखा एडजेक्टिव है, ये नेगेटिव है, एंड करके जो लिखा होगा तो यानी यहां पर भी एडजेक्टिव ही होगा, नेगेटिव होगा। बताओ, इतना ही छोटा सा क्लू है, ये सबको अपने दिमाग में रखना है, क्योंकि ऐसे हम कैसे समझ पा रहे हैं कि एडजेक्टिव ही होगा, एड नेगेटिव ही होगा, वो हम ऐसे समझ पा रहे हैं जब हम किसी व्यक्ति की क्वालिटी की बात करते हैं तो हम ये कहते हैं कि ही इज, वो कैसा है, he is intelligent and smart. हमने दोनों पॉजिटिव क्वालिटी की बात करी, he is intelligent and smart, वो इंटेलिजेंट और स्मार्ट है। हम ये नहीं कह सकते ना कभी कि ही इज इंटेलिजेंट एंड कुछ और ही लगा दिया हमने, है ना, एक इंटेलिजेंट लगा दिया, दूसरा लगा दिया फूल, गलत हो गया ना, फूल और इंटेलिजेंट का कोई लेना देना नहीं है। फिर हम एंड से क्यों कनेक्ट कर रहे हैं? एंड से कनेक्ट हो रही है ना क्वालिटी, तो सेम सेम तरीके की क्वालिटी कनेक्ट होती है हमेशा, कभी भी वो ऑपोजिट तरीके की क्वालिटी कभी भी कनेक्ट नहीं होती। दैट मींस कुछ आपको यहां जो एडजेक्टिव लगाना है that should be in negative sense, वो नेगेटिव सेंस में होना चाहिए दोस्तों। आप जरा कोशिश करो नेगेटिव सेंस की। पहला है important, can we use it? Not at all, इसको यूज नहीं कर सकते, इंपॉर्टेंट को हटा दो, we can not use important. Important तो पॉजिटिव है, है ना, इंपॉर्टेंट तो पॉजिटिव है, इसे यूज नहीं कर सकते, ठीक है। अच्छा, दूसरा देखा प्रोफाउंड। प्रोफाउंड का मतलब होता है किसी भी चीज को लेकर आपका ग्रेट इंटेंसिटी है। इंटेंसिटी समझते हो, तीव्रता। फॉर एग्जाम्पल किसी भी चीज को आप अगर काम करो तो बहुत ज्यादा इंटेंसिटी के साथ अगर काम कर रहे हो, जोश है तो बहुत ज्यादा जोश है, तो एक्चुअली उस चीज को बताता है कि आपकी किसी भी काम करने की इंटेंसिटी कितनी है, आपके इमोशन की इंटेंसिटी कितनी है, आपका इमोशन कितनी ज्यादा तीव्र है। तो उस तीव्र को चीज को बताता है, इंटेंसिटी को बताता है प्रोफाउंड, वो भी इमोशंस की इंटेंसिटी को। क्या हम इमोशन की इंटेंसिटी को यूज कर सकते हैं? ये याद रखना, ऐसे इमोशन के सेंस में आता है, ग्रेट इंटेंस सेंस में, इंटेंस तीव्रता वाले सेंस में। समझ रहे हो मेरी बात को? हिंदी में भी लिख दिया हमने ऐसा करके। Can we use it? Not at all, we can not use, हम यूज नहीं कर सकते क्योंकि हमें नेगेटिव चाहिए। नेगेटिव वर्ड अब कौन कौन से हो सकते हैं? अब देखो ये तीन वर्ड है, इन तीन वर्ड में हो सकता है आपको इनेन का मतलब नहीं मालूम हो, हो सकता है आपको राइवेट का मतलब नहीं मालूम हो, एब्जर्ड आपने जरूर सुना होगा। एब्जर्ड अगर कोई चीज है तो यानी कि वो खराब है, खराब चीज को हम बोलते हैं ना एब्जर्ड। एब्जर्ड हो सकता है, यू डोंट नो. अब यहां पर दोस्तों वोकैब की नॉलेज काम आती है, अगर आपको वोकैब आती है तो आप कर ले जाओगे, नहीं आती तो फिर आप फंस जाओगे। आप, आपको फंसना नहीं है वैसे, वोकैब जो नहीं है उसको दोस्तों नोट करते जाना, जो भी आपके लिए नया हो नोट करते जाना एक एक करके। तो पहला है दोस्तों इनेन। इनेन का मतलब होता है फूलिश, मूर्ख, जिसे हम बोलते हैं फूलिश, मूर्ख, दैट इज इनेन। फूलिश होता है दोस्तों मूर्ख, इसको दोस्तों याद रखना है, ठीक है। फूलिश होता है मूर्ख, वेरी गुड। अगला दोस्तों दोस्तों राइवेटिंग। राइवेट राइवेट होता है, राइवेट का मतलब आपके अंदर की क्वालिटी है, आप किसी एक चीज पर स्थिर हो पा रहे हैं, किसी एक चीज पर स्थिर होना राइवेट कहलाता है, किसी एक चीज पर अटेंशन देना आपका राइवेट कहलाता है। मतलब किसी एक चीज पर आप अटेंशन देते हैं, फर्म अटेंशन देते हैं, फर्म अटेंशन देते हैं किसी एक चीज पर, उसको आपको बोलते हैं राइवेट। वो होता है किसी एक चीज में फर्म अटेंशन देना। एक इनेन है, दूसरा एब्सर्ड है। अब आप जरा लगाओगे, he said that contemporary social values could be flippant and inane. वो फ्लिपेंट और इनेन हो सकती है एट सम टाइम्स, कई बार। फ्लिपेंट का मतलब हो गया कि हाँ ऐसी कि जिस पर रिस्पेक्टफुल नहीं है, बेकार है, मतलब ऐसी कोई चीज जिसको आप रिस्पेक्ट नहीं दे रहे हो, not your attitude not respectful, respectful attitude नहीं है, और बेवकूफी वाली हरकतें भी हो सकती हैं, तो फुलिशनेस वाली हो सकती है। तो यानी फ्लिपेंट और फुलिशनेस लग जाएगा, एब्सर्ड नहीं लगता है। एब्सर्ड का मतलब है something which is not usual, जो यूजुअल नहीं होता ना, यूजुअल से अलग है, अनयूजुअल टाइप का, वो एब्सर्ड है, वो खराब है। मतलब जब अनयूजुअल जैसे सेंस आएगा तब आप एब्सर्ड लगाते हैं। खराब तो ये सेंस देता है, बट खराब कैसा है, something which is not usual, जो यूजुअल नहीं होती। अब फॉर एग्जाम्पल यूजुअल कैसे नहीं होती, हमने कहा कोई काम होता है, ठीक है, कोई काम करने का तरीका ऐसा है, ऐसे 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 होता है कोई काम, कोई काम। अब वैसे ना होकर कुछ और तरीके से हो रखा है जो कि खराब लग रहा है, बेकार लग रहा है, तो वो चीज एब्सर्ड हो जाएगी, यानी ये तो एब्सर्ड है, वो एब्सर्ड हो जाएगी क्योंकि विच इज नॉट यूजुअल, जो कि यूजुअल नहीं है। इसीलिए समझ में आया why we have chosen option C, that is inane. Inane is the right answer. अब आपको ये देख के समझ में आ रखा होगा कि ठीक है हमने इनेन लगाया, लेकिन इनेन हम तब लगा पाएंगे जब हमें वोकैब की नॉलेज होगी, वर्ड का बारे में हमें पता होगा, क्योंकि दोस्तों अगर हमें इसके बारे में नहीं पता होगा तो हम गड़बड़ कर देंगे और हम गेस करते रह जाएंगे, और गेस करते रह जाएंगे तो उसका कोई पता ही नहीं है कि कब आप उसको सही कर पाओगे कब नहीं। बात समझ में आई दोस्तों? एवरीवन एक बार मुझे सब लोग बताते हैं, क्योंकि देखो everything what depends us, what everything जिस पर सारी की सारी चीजें डिपेंड करती है वो है सिर्फ वर्ड और उसके यूजेस। जो नया लगे नोट कर लो, नया लगे नोट कर लिया, नया लगा नोट कर लिया, बस, ठीक है। और मैक्सिमम कोशिश करनी है, प्रैक्टिस करते जानी है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों। यहां तक सबको समझ में आ गया? मुझे बोले जी सर समझ में आ गया, बढ़िया, फर्स्ट क्लास, वेरी गुड, शाबाश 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 शाबाश। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये देखो, ये रहा, इसको देखो, डबल फिलर है दोस्तों, कोशिश करना गेस करके भी आंसर किया जा सकता है क्योंकि ये सब कंजंक्शन बेस्ड है। अब ये डिफिकल्ट नहीं है, ये तो थोड़ा लॉजिकल है, कोशिश करो, डिफिकल्ट नहीं है, it is logical not difficult. Come on, try to do it.
वेरी गुड आंसर आना शुरू हो रहे हैं और जैसा कि मैं देख पा रहा हूं ऑप्शन नंबर ए के साथ डी, ए आंसर आ रहा है और एक दूसरा आ रहा है इसके साथ में तो डी आ रहा है। कुछ लोग सी बोल रहे हैं, बट हाँ ऑप्शन ए कई सारे लोग कह रहे हैं। अब मैं ये मान सकता हूँ साठ परसेंट से ज्यादा लोग तो कह ही रहे हैं ऑप्शन ए। हाँ साठ परसेंट से ज्यादा लोग कह ही कह ही रहे हैं ऑप्शन ए। ठीक है, चलो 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 दोस्तों इसे पढ़ते हैं कि ऑप्शन ए बना तो कैसे कैसे करके बना। पढ़ना शुरू करते हैं। Dash the general had been told by the field staff dash although because although because because. अब आपके दिमाग में एक चीज है, because हम तब लगाएंगे जब रीजन होगा। हाँ देखो, because तभी लगेगा जब दोस्तों रीजन होगा, तभी तो because लगता है। Because ये रीजन दिया होगा और उसका दूसरी जगह उसका इंपैक्ट होगा। Dash the general had been told by the field staff, general को बताया गया फील्ड स्टाफ के द्वारा that कॉन्टेनिंग वारफेयर, अगर लगातार युद्ध चलता रहा, वुड बी डैश, तो वो डैश होगा टू his soldiers, उनके सोल्जर्स के लिए। He insisted on deploying more battle tanks, उसने और इंसिस्ट किया कि ज्यादा से ज्यादा बैटल, बैटल टैंक्स को डेप्लॉय किया जाए। वैसे अगर आप इतना सबको देखोगे तो इतना सबको देखने से आपको ये चीज मालूम पड़ रही है, रीजन तो कहीं दिया नहीं, ऐसा तो है नहीं कि एक जगह कहीं रीजन दिया हो, क्योंकि ऐसा है इसलिए ऐसा है, ये तो है नहीं कोई रीजन कि क्योंकि ऐसा है इसलिए ऐसा है। रीजन नहीं है तो यार कि आपके वो वाले सारे एलिमिनेट हो गए ना जहां because लिखा हुआ है, वो वाले सारे एलिमिनेट हो गए ना because लिखा हुआ, बस सिंपल। मतलब आपने लॉजिकली सोचना है, रटने वाला है ही नहीं। लॉजिकली सोचा because लग नहीं पाएगा, क्यों? Because, because तो तभी लगेगा क्योंकि यहां पर रिक्वायरमेंट है रीजन की, बट रीजन तो दिया ही नहीं, तो ये लग ही नहीं पाएगा, ये तो गलत हो गया है ना। अब सही कैसे होगा देखो जरा, ऑल्दो ऑल्दो वाले दिए दो ही हो सकते हैं। Although the general had been told by the field staff that continuing warfare would be detrimental, ये detrimental हो सकता है। Detrimental का मतलब हार्मफुल, नुकसानदेह हो सकता है, बहुत ज्यादा डेट्रीमेंटल हो सकता है टू his soldiers, बिल्कुल बन गया है। Although the general had been told by the field staff that continuing warfare would be formidable, formidable, formidable का मतलब होता है कोई भी एक ऐसी चीज जिससे आप जीत नहीं सकते, जिसको आप जीत नहीं सकते, you can not win, उसको आप जीत नहीं सकते। क्यों? क्योंकि वो बहुत पावरफुल है, क्योंकि वो बहुत लार्ज है, बहुत बड़ी है कोई चीज जिससे जीता नहीं जा सकता, उसे बोला जाता है फॉर्माइडेबल। तो खैर फॉर्माइडेबल का सेंस तो नहीं बन पाएगा। देखो कि लगातार युद्ध होने से वुड बी फॉर्माइडेबल, वो फॉर्माइडेबल होगा अपने उनके सोल्जर्स के लिए, फॉर्माइडेबल नहीं हार्मफुल होगा उनके सोल्जर के लिए, इस वजह से डेट्रीमेंटल लगा है। ऑप्शन ए है, that is the answer. Option A दोस्तों, दैट इज द आंसर, वो इसका आंसर। समझ गए दोस्तों?
है ना। डेट्रीमेंटल मतलब हानिकारक, एग्जैक्टली। और बाकी जो दूसरा दिया फॉर्माइडेबल मतलब कोई भी एक ऐसी चीज, कोई भी एक ऐसा व्यक्ति जिसे जीता नहीं जा सकता है, वो फॉर्माइडेबल हो जाएगा उसके लिए, ठीक है। सीख गए? मुझे बोले जी सर सीख गए। अगला क्वेश्चन दिखा देता हूं मैं। हमने दो क्वेश्चन किए, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और सीखते जाओ तो एक बार लाइक बटन में जरूर प्रेस करते चले आना, आप प्रेस प्रेस करते चले आना। प्रेस कर दिया मैंने, चलो प्रेस कर देना। चलो ध्यान से देखो इसका भी आंसर। वारफेयर का मीनिंग बता दो सर, कितनी बार सुनोगे। वारफेयर मतलब युद्ध, वार का फेयर चल रहा है, वार मतलब युद्ध का मेला चल रहा है, वारफेयर सिंपल। काहे घबराते हो भैया, हैं? आंसर बताओ क्या लगाया आप लोगों ने? ऑप्शन बी ऑप्शन सी आ रहा है, ओके मैं ऐसे पढ़ता हूं क्या बन पाएगा। ऑप्शन बी आ रखा है और ऑप्शन सी आ रखा है, ठीक है, okay. The parliament warn the prime minister, parliament ने प्राइम मिनिस्टर को वार्निंग दी। हम्म, क्या warning the? That if he did not accept the advice, कि अगर वो एडवाइस को एक्सेप्ट नहीं करेंगे या नहीं करी, अगर उन्होंने एडवाइस को एक्सेप्ट नहीं किया, पास्ट की बात हो रही है। The differences between the legislative and executive arms, legislative arms और एग्जीक्यूटिव आर्म्स दोनों के बीच के जो डिफरेंसेस है यानी मतभेद है। अब लेजिस्लेटिव क्या होता है? जो लॉ बनाती है, एग्जीक्यूटिव <laughs> क्या होती है? सरकार जो लॉ को इंप्लीमेंट करती है। लॉ, इन दोनों के बीच के जो डिफरेंसेस है ना of the government would be dash, वो क्या होंगे और डैश हो जाएंगे। अगर एडवाइस नहीं मानी तो क्या हो जाएगा? एडवाइस ना मानने से डिफरेंसेस जो होंगे और बढ़ जाएंगे, है ना। यही तो होगा कि जो मतभेद है मतभेद बढ़ जाएंगे, क्योंकि एडवाइस मानी नहीं आपने, एडवाइस मान लेते तो शायद मतभेद नहीं बढ़ते, है ना। एडवाइस नहीं मानी तो मतभेद बढ़ सकते हैं। तो हमने देखा एलिमिनेट दिया, पहला वर्ड है एलिमिनेट। एलिमिनेट का मतलब तो होता है मतभेद हट जाएंगे, हटेंगे तो है नहीं तो बढ़ेंगे, ये तो हटेंगे नहीं बढ़ेंगे, एलिमिनेट गलत हो गया। इरोड दिया, इरोड का मतलब होता है हट जाना, लेकिन इरोड पता है कौन सा हटना होता है? हिंदी में पढ़ा है मृदा अपरदन, मृदा अपरदन, english में पढ़ा होगा सॉइल इरोजन, मृदा अपरदन सॉइल इरोजन। तो सॉइल इरोजन ये है, मृदा अपरदन ही है, ऊपर की उपजाऊ मिट्टी हट जाती है, है? <laughs> ये वो इरोड है, ये वहां यूज होता है, it can not be use here. ऐसा तो है नहीं कोई चीज एक दूसरे परत अलग हो रही हो तो इरोड कर दिया, तो इरोड गलत हो गया, यहां पर यूज नहीं हो पाएगा। क्लियर ना? मुझे बोले जी सर क्लियर। अगला वर्ड है exacerbated, very common word exacerbated, हमने बहुत सुना हुआ है एडिटोरियल में। एग्जासरबेट का मतलब किसी भी चीज को और ज्यादा बद से बदतर बना देना, खराब कर देना, वो बढ़ा देना। अब जैसे डिफरेंसेस है, डिफरेंसेस और बढ़ जाएंगे तो खराब हो जाएंगे, यानी एग्जासरबेट आ जाएगा, एग्जासरबेट आ जाएगा। तो खूब सुना हुआ ना एग्जासरबेटेड, मुझे बोले जी सर सबने सुना हुआ है।
वेरी गुड। अगला वर्ड है एग्जाम्पलीफाई, एग्जाम्पल देना एग्जाम्पलीफाई कहलाता है। एग्जास्परेट होना होता है, इरिटेट होना, फ्रस्ट्रेट होना। तो इरिटेट होना, फ्रस्ट्रेट होना, एग्जास्परेट होता है, तो लग नहीं पाएगा। इरिटेट और फ्रस्ट्रेट है ना, इरिटेट और फ्रस्ट्रेट, समझ गए? बद से बदतर कर देना, एग्जाजरबेट है ना, एग्जाजरबेट हो गया। Option number C is the right answer. ठीक है, ये होता है तरीका आपके आंसर करने का। वेरी गुड दोस्तों, आप में से सभी लोग जिसके आंसर एकदम सही सही चले जा रहे हैं, आपको अंदर कॉन्फिडेंस भी आ रहा होगा कि ये तो बहुत अच्छी बात है, मैं इसे कर पा रहा हूं या कर पा रही हूं, बहुत बढ़िया। ऐसे ही कंटिन्यू करते जाना है, सीखते जाना है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, इसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे, फिर मैं आपको तरीका और बताता हूं कहां कहां कैसे कैसे करके पढ़ना है। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन। वेरी गुड दोस्तों, ये लो, कम ऑन, इसका करेंगे आंसर सभी लोग, बताएं। बेटा अजय अपने मोबाइल फोन की वॉइस को बढ़ाओ, यहां से वॉइस तो बहुत तेज आ रही है यार, धड़ाक रहा हूं मैं, फोन की वॉइस बढ़ाओ यार, वॉइस का मैं वॉइस का मैं एक ही कमेंट लिखे जा रहे हो, लिखे जा रहे हो, लिखे जा रहे हो, है? चलो ऑप्शन नंबर ई काफी ज्यादा आ रहा है, वेरी गुड है, बहुत बढ़िया, शाबाश, very good. Option number E choose करने के लिए मेरे पास स्माइली है आपको देने के लिए, ठीक है। ऑप्शन नंबर ई चूज किया जिसने, उसके लिए स्माइली। अब आप लोगों का सही हो जाए तो मेरे को बता देना। चलो ऑप्शन नंबर ई को ही, ई को ही पढ़ते हैं सबसे पहले। मोस्ट जर्नलिस्टिक राइटिंग, ज्यादातर जो जर्नलिस्टिक राइटिंग होती है, जर्नलिस्टिक राइटिंग का मतलब जितने भी जर्नलिस्ट कुछ लिखते हैं न्यूज के बारे में, वो कैसे लिखते हैं, कितने शब्दों में किस बात को बताना है, उस तरीके को जर्नलिस्टिक राइटिंग कहा जाता है। मोस्ट जर्नलिस्टिक राइटिंग, ज्यादातर जो जर्नलिस्टिक राइटिंग है could do with dash of paragraphs, वो पैराग्राफ्स में कुछ डैश करते हैं to make the prose more dash, ताकि वो प्रोज को और ज्यादा डैश बना पाए। प्रोज मतलब जिस कहानी को बता रहे हैं, जिस वाक्य को बता रहे हैं, उसको बोला जाता है प्रोज। प्रोज को और डैश कर पाए। आप लोगों ने लगाया ऑप्शन नंबर ई, इसके लिए वेरी गुड है आप लोगों के लिए। इनकोहेरेंट है यहां पर लिखा है, ताकि प्रोज को और इनकोहेरेंट बना दिया जाए। इनकोहेरेंट का मतलब होता है अनक्लियर, अच्छा, जर्नलिस्ट जो होते हैं वो इस तरीके से लिखते हैं ताकि उनकी बताई हुई कहानी और ज्यादा कैसी हो जाए, अनक्लियर हो जाए। अच्छा, पता ही नहीं चल रहा है कि क्या लिखना चाह रहे हैं, किसने मर्डर किया, किसने किसको पकड़ा, क्या हो रहा, कुछ पता ही नहीं चल रहा है। ये तो बहुत बढ़िया है। इनकोहेरेंट लगाओगे, जो स्माइली है ना तुम्हारे लिए, ये वाली स्माइली नहीं, ये वाली, ये वाली बन गई, ये वाली, ये वाली, उदास हो जाओगे फिर। अरे कैसे काम चलेगा दोस्तों, हाँ बताओ ऐसे कैसे काम चलेगा? ध्यान से करना है, नहीं पता तो जबरदस्ती थोड़ी लिखोगे। गलत हो गया ऑप्शन नंबर ई। बहुत सारे लोग ऑप्शन नंबर ई पर आए थे, हो गया अनक्लियर, अनक्लियर कर दिया। आओ दूसरा पढ़ते हैं। Most journalistic writing could do with deletion of paragraphs. हाँ ये ठीक है, पैराग्राफ को वो डिलीट कर करके कि कहां जरूरत है वो उसको रखो, बाकी जरूरत नहीं उसे हटा दो। डिलीशन ऑफ पैराग्राफ मतलब डिलीट कर करके चीजों को डिलीट कर दिया, सिर्फ शॉर्ट बनाया जाए। To make the prose more succinct, उसको और ज्यादा ससिंक्ट बना दिया जाए। ससिंक्ट का मतलब होता है शॉर्ट में, ब्रीफ में, ब्रीफ में यानी कि शॉर्ट में, शॉर्ट बना, शॉर्ट कर दिया जाए, उसको ब्रीफ कर दिया जाए, शॉर्ट कर दिया जाए, that is होता है ससिंक्ट, उसे बोलते हैं हम ससिंक्ट, वो होता है ससिंक्ट। अब ठीक हो जाएगा ना कि आप तो ठीक है शॉर्ट में, the Hindu editorial इतना ही बड़ा आता है ना, उतना ही बड़ा लिखेंगे वो, अपनी बात को उतना ही में लिख देंगे। अब वो ऐसे लिख रहे हैं समझ ही नहीं आ रही, न्यूज़पेपर खरीदना बंद हो जाएंगे यार, कैसे काम चलेगा। हाँ ये वाला बन गया डी वाला, और जरा पढ़ो, समझते जाएंगे, समझ में आता जाएगा हमें। ऑप्शन वैसे सी, मैंने इसे ये बताया ना, सी बहुत सारे लोगों ने बताया था, सी पर आ चलते हैं, सी वाले को पढ़ ले रहे हैं ना, सी वाला ठीक है। Most journalistic writing could do with simplification, इसमें डाउट आपको हो सकता है। सिंप्लीफिकेशन ऑफ पैराग्राफ्स मतलब वो पैराग्राफ को सिंप्लीफाई करते हैं, ज्यादातर राइटिंग ऐसी होती है, ठीक है। To make the prose more abstruse, ताकि जो प्रोज है वो और ज्यादा एब्स्ट्रूज हो जाए। एब्स्ट्रूज का मतलब होता है डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड। आहा, अब मजा आया, डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड यानी कि ऐसी बना देते हैं अपनी कहानी को कि उसे समझ पाना ही मुश्किल है। यहां पर उसे अनक्लियर बना दिया, वहां उसे डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड बना दिया, वो क्या नहीं पता होगी कि हो जाएंगे, बर्बाद हो जाओगे फिर, लो बेकार हो गया फिर तो। डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड आ पाएगा कभी? डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड समझना ही जिसके लिए मुश्किल है वो इतना मुश्किल बनाता है तुम समझ ही नहीं पाओगे। ये आज क्या हुआ, आज ये हुआ, ये हुआ, ये हुआ, पढ़ लो, हैं? ऐसे कैसे काम चलेगा, गलत हो गया। बी वाले को पढ़ो। Most journalistic writing could do with removal of paragraphs to make the prose more argumentative. Argumentative जिस पर झगड़े हो, कोई लेना देना नहीं है। लेजिबल होता है, हैंड राइटिंग के लिए यूज होता है लेजिबल, कि आप कितना साफ साफ लिखते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने साफ साफ लिखा अपना नाम तो ये हो गया विशाल, है ना, तो साफ साफ होता है लेजिबल हैंड राइटिंग। अब साफ साफ नहीं लिखा, ऐसे करके ऐसे करके लिख दिए करके, तो इलेजिबल हो जाता है। समझ पाओ, बस रीडिंग करने के लिए सेंस में यूज होता है कि साफ साफ लिखा हो, साफ साफ का सेंस आएगा नहीं, हाथ से थोड़ी लिख रहे, ऐसा करके कोई मतलब नहीं आ रहा। सबको समझ में आया तो मुझे बोले जी सर गॉट इट, समझ गए।
बोले जी सर गॉट इट, समझ गए हैं, बढ़िया, फर्स्ट क्लास, डी होगा राइट, सीख गए, शाबाश। चलो बस बहुत है, है ना, हमारा आधा घंटा पूरा हो गया। एक मैं आपको अलग क्वेश्चन दे देता हूं। This question is for your homework, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। This is for your homework. इसका आंसर करोगे आप कमेंट बॉक्स पे, कमेंट बॉक्स पे करना है दोस्तों इसका आंसर। डेली नौ बजे क्लास होती है दोस्तों, इसके लिए हमेशा जुड़े रहो, आ जाओ। इसके बाद आप सब लोग स्पेशल क्लास में मिलेंगे। रेस्ट ऑफ द क्वेश्चन हम स्पेशल क्लास में करते हैं डेली थ्री पीएम पर आओ दोस्तों स्पेशल क्लास में एवरीवन, है ना। Special class free special class होती है Unacademy पर। सिंपली Unacademy लर्निंग ऐप पर मेरा नाम ढूंढो, Vishal Parihar, मेरा नाम ढूंढोगे, मेरी प्रोफाइल में आओगे, वहां पर आपको क्लास मिल जाएगी स्पेशल के टैब में, ठीक है। स्पेशल क्लास में आओ आप सब लोग, सब लोग वहां पर पढ़ रहे होते हो तो आप भी आके पढ़ना। आज तीन बजे फिर क्लास होगी। आपका इन्विटेशन कोड है AVP10। दूसरी चीज, ये तो आपकी स्पेशल की बात हो गई। Now let's come to the point, जो कि आपका दोस्तों प्लस का कोर्स है। आप लोगों के लिए बोला गया था छह महीने वाला प्लस का बैच, तो सिक्स मंथ्स का दोस्तों ये बैच है। सिक्स मंथ्स टारगेट कर रहे हैं हम सिक्स एग्जाम्स को, सिक्स मंथ्स का बैच है। ये छह एग्जाम है आपके सामने, एक बार उसके बाद फिर एग्जाम नहीं आने वाले, फिर सीईटी आ जाएगा। तो इन्हीं छह महीने में निकाल लेना ये एग्जाम। तो इन्हीं छह महीने में एग्जाम निकालोगे, maths है, reasoning है, english है, जीए है, है ना। arun sir है, puneet sir है, vishal sir है, सुष्मिता मैडम है। हम सब लोग पढ़ा ही रहे हैं कॉन्टिन्यूस। बैच स्टार्ट हो रहा है दोस्तों बारह तारीख से, बारह फरवरी दो हजार बीस, अरे बीस की आदत गई नहीं, दो हजार इक्कीस, ठीक है। आप जब यहां आना दोस्तों, बारह महीने का सब्सक्रिप्शन लेना, बारह महीने के सब्सक्रिप्शन में सब कुछ कवर होता चला जाएगा। फी दोस्तों उसकी बारह महीने की सब्सक्रिप्शन की पैंसठ सौ रुपए है। कोड आपके लिए यही मैंने बताया AVP10, इस कोड का इस्तेमाल करना, ये रेफरल कोड है, टेन परसेंट ऑफ हो जाएगा, ठीक है। फायदा उठाओ इस तरीके से। पहले ही से ही आ जाना दोस्तों। आज तारीख आठ है, नौ दस ग्यारह बारह, चार दिन है, तीन दिन है बेसिकली, चौथे दिन तो क्लास होगी। पहले से आ जाने से आपको ये बेनिफिट मिलेगा, तो आप समझ पाओगे प्लेटफॉर्म को कैसे कैसे करके हमें पढ़ना होता है, कौन कौन सी जगह क्या क्या, वो सब कुछ आपको मालूम पड़ जाएगा। आज हम आपके लिए एक वीडियो और करेंगे, उस वीडियो में अरुण puneet sir आ जाएंगे, तब तक उस वीडियो में आपको पूरा टाइम और शेड्यूल पूरा दिखा देंगे कि कैसे कैसे करके हम कैसे कैसे पढ़ रहे हैं, वो शेड्यूल भी आपको पता चल जाएगा, टाइम भी आपको पता चल जाएगा। So this is for everyone, यह हर किसी के लिए है। कैसे सब्सक्रिप्शन लेना होता है मैं ये भी दिखा दूं, which is also very easy. Simply आप सब्सक्रिप्शन कैसे ले सकते हो दोस्तों, देखो आपको क्या करना है, Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करना है इस तरीके से, ठीक है। आपने ऐप डाउनलोड करके इंस्टॉल किया, उसके बाद आपको अपना गोल सेलेक्ट करना है। यहां पर आपका गोल है bank exams, आपने गोल सेलेक्ट किया, उसके बाद गेट सब्सक्रिप्शन पर आ जाएगा ये पेज। बारह महीने का सब्सक्रिप्शन दोस्तों आपको इस तरीके से दिखेगा, पैंसठ सौ रुपए। और ये लिखा हुआ है रेफरल कोड, यहीं पर ही कोड डालना जिस कोड की मैं बात कर रहा हूं, AVP10।
ठीक है, A for Arun, V for Vishal, P for Puneet, AVP ten लिखोगे और अप्लाई करोगे दोस्तों, फी कम हो जाएगी, फाइव एट फाइव जीरो हो जाएगी। पेमेंट हो जाएगा ना, पेमेंट होने के बाद आपको क्लासेस कैसे दिखेंगी, चारों के चारों टीचर्स की ना प्रोफाइल को आप सर्च करना। मेरा नाम ढूंढो Vishal Parihar, मैं मिलूंगा। arun sir का नाम ढूंढो, अरुण सिंह रावत सर मिलेंगे। puneet sir का नाम ढूंढोगे, पुनीत कुमार शर्मा सर मिलेंगे। मैडम का नाम ढूंढो, सुष्मिता त्रिपाठी मैडम मिलेंगी। सबकी प्रोफाइल में जाओ और उनकी क्लासेस को पढ़ो। आज का और इंतजार करो, आज मैं आपको आपको सबका शेड्यूल बता दूंगा कैसे कैसे करके कौन कौन से टाइम पर पढ़ना है। That would be very very beneficial. कर लो अपना बस एक अच्छे से टारगेट करते हो, बढ़िया तरीके से पढ़ो। और बाकी आपको समझना है कि कैसे पढ़ते हैं हम Unacademy के प्लेटफॉर्म पर, तो आज आओ तीन बजे वाली क्लास में, मेरी क्लास में पढ़ो, देखो तो आपको अच्छा लगेगा, तो फिर आप आना, ठीक है। चलो खत्म करते हैं दोस्तों, बाकी कोई दिक्कत बाकी कोई समस्या हो तो मेरे को बता देना, ठीक है। Bye bye, take care, love you all, जय हिंद, जय भारत, thank you.
Class regularly होती है स्पेशल क्लास सवा चार बजे। मैं आपको क्लास का शेड्यूल बता देता हूँ। हम लोग, आप में सभी लोग, अगर आप लोग बेसिक बैच में नहीं पढ़ रहे हैं तो जो बहुत ज़रूरी है, अगर आप बैंक और इंश्योरेंस के 2022 के सभी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हो तो, तो english के उस बेसिक से पढ़ने के लिए एक बैच है बैंकर बैच, आप इसको ज्वाइन करो। बैंकर बैच के टाइमिंग है तीन बजकर पंद्रह मिनट, ये आपकी क्लास होती है। दूसरा दोस्तों आपके लिए क्लास है, इसके तुरंत बाद हम एक Unacademy पर फ्री स्पेशल क्लास भी करते हैं जिसका नाम होता है दोस्तों बैंकर बैच प्रैक्टिस सेशन। ये प्रैक्टिस सेशन दोस्तों बहुत जरूरी होता है क्योंकि रेगुलरली जितना ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना सीखोगे। प्रैक्टिस सेशन ये चार बजकर पंद्रह मिनट पर होता है। आप लोगों ने अगर एनरोल नहीं किया तो इसे एनरोल कर लेना दोस्तों। कैसे एनरोल करोगे मैं आपको ये दिखा देता हूं, ठीक है दोस्तों, आ जाओ। एनरोल करने के लिए Unacademy लर्निंग ऐप डाउनलोड करके इंस्टॉल करो। यहाँ पर आप अपना गोल चूज करो, आपका गोल है बैंक एग्जाम। मेरा नाम ढूंढो Vishal Parihar, मैं मिल जाऊंगा, मुझे फॉलो करके मेरी प्रोफाइल में आना। प्लस पर आओगे दोस्तों तो प्लस का कोर्स मिलेगा, ऐसे स्पेशल पे आओगे तो स्पेशल का कोर्स मिलेगा। कोर्स ओपन करने के लिए ये वाला कोड लगाना AVP10, आपकी क्लास हो जाएगी ओपन। ये वाला आपको काम करना आज शाम सवा चार बजे, ठीक है। और अगर आप सब्सक्रिप्शन नहीं लिया तो इसी कोड को लगाना दोस्तों, आपको सब्सक्रिप्शन मिलेगा। बेनिफिट ये होता है कोड से तो आपको टेन परसेंट ऑफ तो हमेशा मिलता है। फिर भी अगर कोई ऑफर चल रहा होता है, जैसे कि फिलहाल अभी ऑफर चल रहा है, अगर आप छह महीने का लेंगे तो वन मंथ एक्स्ट्रा आपको सब्सक्रिप्शन मिलता है। तो इस तरीके से आपको बारह महीने और चौबीस मंथ सभी में है, तो कभी भी कोई भी ऑफर मिलेगा इस कोड को लगाना, आपको सब्सक्रिप्शन में आपको बेनिफिट मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों सब्सक्रिप्शन आपको कंप्लीट बैंक का मिलता है, जितने भी टीचर्स बैंक कैटेगरी को पढ़ाते हैं सारी क्लासें मिल जाएगी, maths, reasoning, english, GA, Hindi सब मिल जाता है आपको, आप आराम से उसको पढ़िए, ठीक है। आ जाइए। इसके बाद दोस्तों आज का डाउट एक न्यू फीचर है Unacademy पर, आप लोग आज का डाउट में अपने क्वेश्चन पूछना शुरू कर दो। बैंक एग्जाम कैटेगरी में लाइव हो चुका है, english से क्वेश्चन पूछो, कोई दिक्कत समस्या है दोस्तों बताइएगा, टीम बैठी हुई है आपका आंसर करने के लिए। आप आज का डाउट क्वेश्चन पूछेगा। इसके अलावा दोस्तों हर संडे आपका ibps clerk मेंस का टेस्ट होता है, इसको भी जरूर दिया करो। टेस्ट देने के लिए भी आपको एनरोल करना है, इसी कोड को लगाना है, एनरोल कर लो, एनरोलमेंट बहुत जरूरी है। इसके अलावा दोस्तों आप लोगों के लिए Unacademy bank कॉम्बैट होता है एवरी संडे, संडे भी होगा, इस कोड को लगाना AVP10, आपकी ये जाकर टेस्ट इसको भी देना। टेस्ट देने के लिए आप बेहतर तरीके से जितना ज़्यादा टेस्ट दोगे उतना ज़्यादा सीखते जाओगे, तो सीखते जाओ और आगे बढ़ते जाओ। मेरी शुभकामनाएं दोस्तों आप सभी के साथ में। I wish you all the best. मिलते हैं दोस्तों आप सभी से हम लोग अपनी अगली क्लास में। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, जय हिंद, जय Bharat. Thank you very much दोस्तों, थैंक यू।